GK by Choudhary sir.
अध्याय सात, रसायन विज्ञान। रसायन विज्ञान यानी Chemistry विज्ञान की वो शाखा है जिसके अंतर्गत पदार्थों के गुण, संगठन, संरचना तथा उनमें होने वाले परिवर्तनों का अध्ययन किया जाता है। Chemistry अर्थात रसायन विज्ञान शब्द की उत्पत्ति मिस्र के प्राचीन शब्द कीमिया से हुई है, जिसका अर्थ है काला रंग। मिस्र के लोग काली मिट्टी को केमी कहते थे और प्रारंभ में रसायन विज्ञान के अध्ययन को केमी टेकिंग कहा जाता था। लेवाय सीए को रसायन विज्ञान का जनक कहा जाता है। एक, पदार्थ एवं उसकी प्रकृति। पदार्थ, मैटर, दुनिया की कोई भी वस्तु जो स्थान घेरती हो, जिसका द्रव्यमान होता हो और जो अपनी संरचना में परिवर्तन का विरोध करती हो, पदार्थ कहलाते हैं। उदाहरण जल, हवा, बालू आदि। प्रारंभ में भारतीयों और यूनानियों का अनुमान था कि प्रकृति की सारी वस्तुएं पांच तत्वों के संयोग से बनी हैं। ये पांच तत्व हैं क्षितिज, जल, पावक, गगन एवं समीर। भारत के महान ऋषि कणाद के अनुसार सभी पदार्थ अत्यंत सूक्ष्म कणों से बने हैं, जिसे परमाणु कहा गया है। पदार्थों का वर्गीकरण। पदार्थ दो प्रकार के होते हैं, भौतिक वर्गीकरण और रासायनिक वर्गीकरण। भौतिक वर्गीकरण में ठोस, द्रव और गैस। रासायनिक वर्गीकरण में शुद्ध पदार्थ तथा मिश्रण। शुद्ध पदार्थ भी दो प्रकार होते हैं, तत्व और यौगिक। मिश्रण के भी दो प्रकार हैं, समांग और विषमांग। शुद्ध पदार्थ के जो तत्व और यौगिक हैं, तत्व के भी दो भाग हैं, धात्विक और अधात्विक। यौगिक के भी दो भाग हैं, कार्बनिक और अकार्बनिक। ये है पदार्थ का वर्गीकरण। ठोस, सॉलिड, पदार्थ की वो भौतिक अवस्था जिसका आकार एवं आयतन दोनों निश्चित हो ठोस कहलाता है, जैसे लोहे की छड़, लकड़ी की कुर्सी, बर्फ का टुकड़ा आदि। द्रव, लिक्विड, पदार्थ की वो भौतिक अवस्था जिसका आकार अनिश्चित एवं आयतन निश्चित हो द्रव कहलाता है, जैसे अल्कोहल, पानी, तारपीन का तेल, मिट्टी का तेल आदि। गैस, पदार्थ की वो भौतिक अवस्था जिसका आकार एवं आयतन दोनों अनिश्चित हो गैस कहलाता है, जैसे हवा, ऑक्सीजन आदि। नोट, गैसों का कोई पृष्ठ नहीं होता है, इसका विसरण बहुत अधिक होता है तथा इसे आसानी से संपीड़ित कंप्रेस किया जा सकता है। ताप एवं दाब में परिवर्तन करके किसी भी पदार्थ की अवस्था को बदला जा सकता है, परंतु इसके अपवाद भी हैं, जैसे लकड़ी, पत्थर, ये केवल ठोस अवस्था में ही रहते हैं। जल तीनों भौतिक अवस्था में रह सकता है। पदार्थ की तीनों भौतिक अवस्थाओं में निम्न रूप से साम्य होता है: ठोस, एरो, द्रव, एरो, गैस। उदाहरण, जल। पृष्ठ 330। कुछ पदार्थ गर्म करने पर सीधे ठोस रूप से गैस बन जाते हैं। इसे ऊर्ध्वपातन सब्लिमेशन कहते हैं, जैसे आयोडीन, कपूर आदि। पदार्थ की चौथी अवस्था प्लाज्मा एवं पांचवी अवस्था बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट है। तत्व एलिमेंट। तत्व वो शुद्ध पदार्थ है जिसे किसी भी ज्ञात भौतिक एवं रासायनिक विधियों से न तो दो या दो से अधिक पदार्थों में विभाजित किया जा सकता है और न ही अन्य सरल पदार्थों के योग से बनाया जा सकता है, जैसे सोना, चांदी, ऑक्सीजन आदि। यौगिक कंपाउंड वो शुद्ध पदार्थ जो रासायनिक रूप से दो या दो से अधिक तत्वों के एक निश्चित अनुपात में रासायनिक संयोग से बने हैं, यौगिक कहलाते हैं। यौगिक के गुण उनके अवयवी तत्वों के गुणों से भिन्न होता है, जैसे जल। जल ऑक्सीजन एवं हाइड्रोजन से मिलकर बनता है। इसमें ऑक्सीजन जलने में सहायक होता है और हाइड्रोजन खुद जलता है, लेकिन इन दोनों का यौगिक जल आग को बुझा देता है। मिश्रण मिक्सचर वो पदार्थ जो दो या दो से अधिक तत्वों या यौगिकों के किसी भी अनुपात में मिलाने में प्राप्त होता है, मिश्रण कहलाता है। इसे सरल यांत्रिक विधि द्वारा पुनः प्रारंभिक अवयवों में प्राप्त किया जा सकता है, जैसे हवा। समांग मिश्रण होमोजेनियस मिक्सचर। निश्चित अनुपात में अवयवों को मिलाने से समांग मिश्रण का निर्माण होता है। इसके प्रत्येक विभाग के गुण धर्म एक समान होते हैं, जैसे चीनी या नमक का जलीय विलयन, हवा आदि। विषमांग मिश्रण हेट्रोजीनियस मिक्सचर। अनिश्चित अनुपात में अवयवों को मिलाने से विषमांग मिश्रण का निर्माण होता है। इसके प्रत्येक भाग के गुण एवं उनके संघटक भिन्न भिन्न होते हैं, जैसे बारूद, कुहासा आदि। मिश्रण को अलग करने की कुछ प्रमुख विधियां। रवाकरण क्रिस्टलाइजेशन। इस विधि के द्वारा अकार्बनिक ठोस मिश्रण को अलग किया जाता है। इस विधि में अशुद्ध ठोस मिश्रण को उचित विलायक सॉल्वेंट के साथ मिलाकर गर्म किया जाता है तथा गर्म अवस्था में ही कीप द्वारा छान लिया जाता है। छानने के बाद विलयन को कम ताप पर धीरे धीरे ठंडा किया जाता है। ठंडा होने पर शुद्ध पदार्थ क्रिस्टल के रूप में विलयन से पृथक हो जाता है, जैसे शर्करा और नमक के मिश्रण को इथाइल अल्कोहल में 348 केल्विन ताप पर गर्म कर इस विधि का द्वारा अलग किया जाता है। आसवन विधि डीस्टाइलेशन। जब दो द्रवों के क्वथनांकों में अंतर अधिक होता है तो उसके मिश्रण को आसवन विधि से पृथक करते हैं, अर्थात ये द्रवों के मिश्रण को अलग करने की विधि है। इसका प्रथम भाग वाष्पीकरण वेपराइजेशन एवं दूसरा भाग संघनन कंडेंसेशन कहलाता है।
ऊर्ध्वपातन सब्लिमेशन। इस विधि द्वारा दो ऐसे ठोसों के मिश्रण को अलग करते हैं जिसमें एक ठोस ऊर्ध्वपातित सब्लिमेट हो, दूसरा नहीं। इस विधि से कर्पूर, नेफ्थलीन, अमोनियम क्लोराइड, एंथ्रासीन आदि को अलग करते हैं। आंशिक आसवन फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन। इस विधि से वैसे मिश्रित द्रवों को अलग करते हैं जिनके क्वथनांकों में अंतर बहुत कम होता है। खनिज तेल या कच्चे तेल में से शुद्ध डीजल, पेट्रोल, मिट्टी तेल, कोलतार आदि इसी विधि द्वारा अलग किया जाता है। वर्ण लेखन क्रोमैटोग्राफी। ये विधि इस तथ्य पर आधारित है कि किसी मिश्रण के विभिन्न घटकों के अवशोषण एब्सॉर्प्शन क्षमता भिन्न भिन्न होती है तथा वो किसी अधिशोषक पदार्थ में विभिन्न दूरियों पर अवशोषित होते हैं। इस प्रकार वो पृथक कर लिए जाते हैं। भाप आसवन स्टीम डिस्टिलेशन। इस विधि से कार्बनिक मिश्रण को शुद्ध किया जाता है जो जल में अघुलनशील होता है परंतु भाप के साथ वाष्पशील होता है। इस विधि द्वारा विशेष रूप से उन पदार्थों का शुद्धिकरण किया जाता है जो अपने क्वथनांक पर अपघटित हो जा पाते हैं, जैसे एसीटोन, मैथिल अल्कोहल आदि। पृष्ठ 331। पदार्थ की अवस्था परिवर्तन चेंज इन स्टेट। द्रवणांक मेल्टिंग पॉइंट। गर्म करने पर जब ठोस पदार्थ द्रव अवस्था में परिवर्तित होते हैं तो उनमें से अधिकांश में ये परिवर्तन एक विशेष दाब पर तथा एक नियत ताप पर होता है। ये नियत ताप वस्तु का द्रवणांक मेल्टिंग पॉइंट कहलाता है। जब तक पदार्थ गलता ठोस के आखिरी कण तक रहता है तब तक ताप स्थिर रहता है, यदि विशेष दाब नियत रहे। हिमांक फ्रीजिंग पॉइंट। किसी विशेष दाब पर वो नियत ताप जिस पर कोई द्रव जमता है हिमांक कहलाता है। सामान्यतः पदार्थ का द्रवणांक एवं हिमांक का मान बराबर होता है, जैसे बर्फ का द्रवणांक एवं हिमांक 0 डिग्री सेल्सियस है। अशुद्धियों की उपस्थिति में पदार्थ का हिमांक और द्रवणांक दोनों कम हो जाता है। द्रवणांक पर दाब का प्रभाव। एक, उन पदार्थों के द्रवणांक दाब बढ़ाने से बढ़ जाते हैं जिनका आयतन गलने पर बढ़ जाता है, जैसे मोम, तांबा आदि। दो, उन पदार्थों के द्रवणांक दाब बढ़ाने से घट जाता है जिनका आयतन गलने पर घट जाता है, जैसे बर्फ, ढलवां, लोहा आदि। गलने तथा जमने पर आयतन में परिवर्तन change of volume in fusion and solidification. क्रिस्टलीय पदार्थों में से अधिकांश पदार्थ गलने पर आयतन में बढ़ जाते हैं। ऐसी दशा में ठोस अपने ही गले हुए द्रव में डूब जाता है। ढला हुआ लोहा, बर्फ, एंटीमनी, बिस्मथ, पीतल आदि गलने पर आयतन में सिकुड़ते हैं। अतः इस प्रकार के ठोस अपने ही गले द्रव में प्लवन करते रहते हैं। इसी विशेष गुण के कारण बर्फ का टुकड़ा गले हुए पानी में प्लवन करता है। सांचे में केवल वो पदार्थ ढाले जा सकते हैं जो ठोस बनने पर आयतन में बढ़ते हैं, क्योंकि तभी वो सांचे के आकार को पूर्णतया प्राप्त कर सकते हैं।
मुद्रण धातु ऐसे पदार्थ के बने होते हैं जो जमने पर आयतन में बढ़ते हैं। चांदी या सोने की मुद्राएं ढाली नहीं जाती, केवल मुहर स्टैंप लगाकर बनाई जाती है। मिश्र धातुओं का द्रवणांक M डॉट पी डॉट उन्हें बनाने वाले पदार्थों के गलनांक से कम होता है, क्योंकि अशुद्धियों डाल देने पर पदार्थ का गलनांक घट जाता है। हिमकारी मिश्रण, फ्रीजिंग मिक्सचर। किसी ठोस को उसके द्रवणांक पर गलने के लिए ऊष्मा की आवश्यकता होगी, जो उसकी गुप्त ऊष्मा होगी। ये ऊष्मा साधारणतः बाहर से मिलती है, जैसे जल में बर्फ का टुकड़ा मिलाने पर बर्फ गलेगी, परंतु गलने के लिए द्रवणांक पर वो जल से ऊष्मा लेगी, जिससे जल का तापमान घटने लगेगा और मिश्रण का ताप घट जाएगा। हिमकारी मिश्रण का बनता इसी सिद्धांत पर आधारित है। उदाहरण, घर पर आइसक्रीम जमाने के लिए नमक का एक भाग एवं बर्फ का तीन भाग मिलाया जाता है। इससे मिश्रण का ताप माइनस बाईस डिग्री सेल्सियस प्राप्त होता है। वाष्पीकरण, वेपोराइजेशन। द्रव से वाष्प में परिणत होने की क्रिया वाष्पीकरण कहलाती है। ये दो प्रकार से होती है, एक वाष्पन इवेपोरेशन, दो क्वथन बॉइलिंग। क्वथनांक से कम तापमान पर द्रव के वाष्प में परिवर्तित होने की प्रक्रिया को वाष्पन कहते हैं। वाष्पन की क्रिया निम्न बातों पर निर्भर करती है। एक, क्वथनांक का कम होना। क्वथनांक जितना कम होगा वाष्पन की क्रिया उतनी ही अधिक तेजी से होगी। पृष्ठ 332। दो, द्रव का ताप। द्रव का ताप अधिक होने से वाष्पन अधिक होगा। तीन, द्रव के खुले पृष्ठ का क्षेत्रफल। क्षेत्रफल अधिक होने पर वाष्पन तेजी से होगा। चार, द्रव के पृष्ठ पर ए, द्रव के पृष्ठ पर वायु बदलने पर वाष्पन तेज होगा। बी, द्रव के पृष्ठ पर वायु का दाब जितना ही कम होगा वाष्पन उतनी ही तेजी से होगा। सी, द्रव के पृष्ठ पर वाष्प दाब जितना बढ़ता जाएगा वाष्पन की दर उतनी ही घटती जाएगी। क्वथनांक, बॉइलिंग पॉइंट। दाब के किसी दिए हुए नियत मान के लिए वो नियत ताप जिस पर कोई द्रव उबलकर द्रव अवस्था से वाष्प की अवस्था में परिणत हो जाए तो वो नियत ताप द्रव का क्वथनांक कहलाता है। दाब बढ़ाने से द्रव का क्वथनांक बढ़ जाता है और दाब घटने से द्रव का क्वथनांक घट जाता है। दो, परमाणु संरचना। परमाणु, एटॉम। परमाणु तत्व का वो छोटा सा छोटा कण है जो किसी भी रासायनिक अभिक्रिया में भाग ले सकता है, परंतु स्वतंत्र अवस्था में नहीं रह सकता है। अणु, मॉलिक्यूल, तत्व तथा यौगिक का वो छोटा सा छोटा कण है जो स्वतंत्र अवस्था में रह सकता है, अणु कहलाता है। परमाणु भार, एटॉमिक वेट। किसी तत्व का परमाणु भार वो संख्या है जो ये प्रदर्शित करता है कि तत्व का एक परमाणु कार्बन 12 के परमाणु के एक बटा बारह भाग द्रव्यमान अथवा हाइड्रोजन के एक दशमलव शून्य शून्य आठ भाग द्रव्यमान से कितना गुना भारी है। अणुभार, मॉलिक्यूलर वेट। किसी पदार्थ का अणुभार वो संख्या है जो ये प्रदर्शित करती है कि उस पदार्थ का एक अणु कार्बन 12 के एक परमाणु के एक बटा बारह भाग से कितना गुना भारी है।
मोल धारणा, मोल कंसेप्ट। एक मोल किसी भी निश्चित सूत्र वाले पदार्थ की वो राशि है जिसमें इस पदार्थ के इकाई सूत्र की संख्या उतनी ही है जिनकी शुद्ध कार्बन 12 आइसोटोप के ठीक 12 ग्राम में परमाणुओं की संख्या है। मोल इकाई का मान। मोल का मान छह दशमलव शून्य दो दो गुणा दस की पावर तेईस है। कार्बन के 12 ग्राम या एक मोल में छह दशमलव शून्य दो दो गुणा दस की पावर तेईस परमाणु हैं। छह दशमलव शून्य दो दो गुणा दस की पावर तेईस को आवोगाद्रो संख्या कहते हैं। मोल संख्या एवं द्रव्यमान दोनों का प्रतीक है। सन उन्नीस सौ सड़सठ में मोल की को इकाई के रूप में स्वीकार किया गया। बीसवीं शताब्दी में आधुनिक खोजों के परिणाम स्वरूप जे जे थॉम्सन, रदरफोर्ड, चैडविक आदि वैज्ञानिकों ने ये सिद्ध कर दिया कि परमाणु विभाज्य है तथा मुख्यतः तीन मूल कणों से मिलकर बना है, जिन्हें इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन या न्यूट्रॉन कहते हैं। प्रमुख मूल कणों के अभिलक्षण। मूल कण इलेक्ट्रॉन, प्रतीक माइनस एक इलेक्ट्रॉन की पावर जीरो, आवेश माइनस एक, द्रव्यमान ग्राम में नौ दशमलव एक शून्य नौ पाँच गुणा दस की पावर माइनस अट्ठाईस ग्राम, द्रव्यमान ए एम यू में जीरो दशमलव शून्य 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 पाँच चार आठ छः ए एम यू. खोजकर्ता जे जे थॉम्सन। प्रोटॉन प्रतीक एक पी स्क्वायर वन, आवेश प्लस एक, द्रव्यमान एक दशमलव छह सात दो छह गुणा दस की पावर माइनस चौबीस ग्राम, द्रव्यमान एक दशमलव शून्य शून्य सात तीन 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 पाँच, खोजकर्ता गोल्डस्टीन। न्यूट्रॉन प्रतीक जीरो एन की पावर एक स्क्वायर, आवेश जीरो, द्रव्यमान एक दशमलव छह सात चार नौ गुणा दस की पावर माइनस चौबीस ग्राम, द्रव्यमान एक दशमलव शून्य शून्य आठ सात दो चार ए एम यू, खोजकर्ता चैडविक उन्नीस सौ बत्तीस। परमाणु क्रमांक एटॉमिक नंबर। किसी तत्व के परमाणु के नाभिक में उपस्थित प्रोटॉनों की संख्या को परमाणु क्रमांक कहते हैं। द्रव्यमान संख्या मास नंबर। किसी परमाणु के नाभिक में उपस्थित प्रोटॉनों और न्यूट्रॉनों की संख्याओं का योग उस परमाणु की द्रव्यमान संख्या कहलाती है, अर्थात द्रव्यमान संख्या बराबर प्रोटॉनों की संख्या प्लस न्यूट्रॉनों की संख्या। पृष्ठ 333। क्वांटम संख्या क्वांटम नंबर। स्पेक्ट्रम रेखाओं की सूक्ष्म प्रकृति समझाने तथा इलेक्ट्रॉन की ठीक-ठीक स्थिति का वर्णन करते हुए चार क्वांटम संख्याओं का प्रयोग किया जाता है। ये हैं: एक, मुख्य क्वांटम संख्या प्रिंसिपल क्वांटम नंबर एन, ये इलेक्ट्रॉन की मुख्य ऊर्जा स्तर को प्रदर्शित करती है। दो, दिगंशी क्वांटम संख्या एजीम्यूथल क्वांटम नंबर आई, ये इलेक्ट्रॉन कक्षक ऑर्बिटल की आकृति को प्रकट करती है। आई का न्यूनतम मान शून्य तथा अधिकतम मान n माइनस एक होता है। तीन, चुंबकीय क्वांटम संख्या मैग्नेटिक क्वांटम नंबर एम ये उप ऊर्जा स्तरों के कक्षकों और ऑर्बिटल्स को प्रदर्शित करती है। एम का मान आई के मान पर निर्भर करता है। किसी आई के लिए एम का मान प्लस आई से लेकर माइनस आई तक होते हैं, शून्य सहित। चार, चक्रण क्वांटम संख्या स्पिन क्वांटम नंबर एस ये इलेक्ट्रॉन के चक्रण की दिशा को प्रदर्शित करती है। किसी चुंबकीय क्वांटम संख्या m के लिए चक्रण क्वांटम संख्या s का मान प्लस वन अपॉन टू और माइनस वन अपॉन टू होता है। पाउली का अपवर्जन नियम, पाउलीज एक्सक्लूजन प्रिंसिपल्स 1925। इसके अनुसार एक दिए गए परमाणु में किन्हीं दो इलेक्ट्रॉनों के लिए चारों क्वांटम संख्याओं का मान समान नहीं हो सकता। अतः यदि दो इलेक्ट्रॉनों के n, I और m के मान एक ही हों तो उनका चक्रण विपरीत होगा। हुंड का अधिकतम बहुलता का नियम, Hund's rule of maximum multiplicity. इसके अनुसार इलेक्ट्रॉन तब तक युग्मित नहीं होते जब तक कि रिक्त कक्षक प्राप्य अवेलेबल हैं, अर्थात जब तक संभव है इलेक्ट्रॉन अयुग्मित रहते हैं। हाइजेनबर्ग का अनिश्चितता सिद्धांत, हाइजेनबर्ग्स अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल। इसके अनुसार किसी कण की स्थिति, पोजीशन और वेग वेलोसिटी का एक साथ यथार्थ एग्जैक्ट निर्धारण असंभव है। ऑफबाउ नियम, ऑफबाउ प्रिंसिपल। इस नियम द्वारा तत्वों के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखने के लिए विभिन्न परमाणु कक्षकों की ऊर्जा बढ़ाने का क्रम इस प्रकार है। 1s less than 2s less than 2p less than 3s less than 3p less than 3p less than 4s less than 3d less than 4p less than 5s less than 4d less than 5p less than 6s less than 4f less than 5d less than 6p less than 7s। समस्थानिक आइसोटॉप्स। समान परमाणु क्रमांक परंतु भिन्न परमाणु द्रव्यमानों के परमाणुओं को समस्थानिक आइसोटॉप्स कहते हैं। समस्थानिकों में प्रोटॉन की संख्या समान होती है किंतु न्यूट्रॉन की संख्या भिन्न होती है, जैसे 1H1, 1H2 तथा 1H3 समस्थानिक हैं। सबसे अधिक समस्थानिकों वाला तत्व पोलोनियम है। समभारिक आइसोबार्स। समान परमाणु द्रव्यमान परंतु भिन्न परमाणु क्रमांक के परमाणुओं को समभारिक आइसोबार्स कहते हैं, जैसे 18Ar40, 19K40, 20Ca40 समभारिक हैं। समन्यूट्रॉनिक आइसोटोन। जिन परमाणुओं में न्यूट्रॉनों की संख्या समान होती है उन्हें समन्यूट्रॉनिक आइसोटोन कहते हैं, जैसे 1H3 और 2He4। इन दोनों परमाणुओं के नाभिक में न्यूट्रॉनों की संख्या दो दो है। सम इलेक्ट्रॉनिक आइसो इलेक्ट्रॉनिक जिन आयनों और परमाणुओं के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास समान होते हैं, उन्हें सम इलेक्ट्रॉनिक कहते हैं। सम इलेक्ट्रॉनिक परमाणुओं और आयनों में इलेक्ट्रॉनों की संख्या समान होती है, जैसे Ne, Na square plus, Mg plus plus और Al plus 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 सम इलेक्ट्रॉनिक हैं। पृष्ठ तीन सौ चौंतीस। तीन, गैसों का आचरण। बायल का नियम, स्थिर ताप पर गैस की नियत मात्रा का आयतन उसके दाब का व्युत्क्रमानुपाती होता है। चार्ल्स का नियम, स्थिर दाब पर किसी गैस की नियत मात्रा का आयतन उसके परम ताप का सीधा अनुपाती होता है, यानी परम ताप T बराबर दो सौ तिहत्तर degree plus T degree C. Avogadro का नियम, समान ताप एवं दाब पर सभी गैसों के समान आयतन में अणुओं की संख्या समान होती है। सामान्य ताप एवं दाब पर विभिन्न गैसों के एक ग्राम अणु का आयतन 22.4 लीटर होता है तथा इस 22.4 लीटर में 6.022 गुणा दस की पावर तेईस अणु होते हैं। अवस्था समीकरण PV बराबर N R T, जहां R एक मोलर गैस स्थिरांक है। PV बराबर RT bracket में N बराबर एक मोल गैस के लिए, ब्रैकेट क्लोज। गैसों का विसरण, घनत्व में अंतर रहते हुए पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण के विरुद्ध गैसों के आपस में मिलने जुलने की स्वाभाविक प्रक्रिया विसरण डिफ्यूजन कहलाती है। ग्राहम का गैसीय विसरण नियम, नियम ताप एवं दाब पर गैसों के विसरण की आपेक्षिक गतियां उसके घनत्वों अथवा अणुभार के वर्गमूल के व्युत्क्रमानुपाती होती है। R one upon R two बराबर square root D two upon D one बराबर square root M two upon M one, जैसे आर एच अपॉन आर ओ बराबर square root sixteen upon one बराबर four upon one, R H बराबर फोर आर ओ। अतः हाइड्रोजन गैस की विसरण की गति ऑक्सीजन गैस के विसरण की गति से चार गुनी अधिक है। चार, तत्वों का आवर्ती वर्गीकरण। मेंडलीफ का आवर्त नियम, मेंडलीव्स पीरियोडिक लॉ। उन्नीसवीं शताब्दी के मध्य में रशियन वैज्ञानिक डी आई मेंडलीफ अठारह सौ उनहत्तर ने तत्वों तथा उनके यौगिकों के तुलनात्मक अध्ययन से एक नियम प्रस्तुत किया, जिसे मेंडलीफ का आवर्त नियम कहते हैं। मेंडलीफ के आवर्त नियम के अनुसार तत्वों का भौतिक एवं रासायनिक गुण उनके परमाणु भारों के आवर्त फलन होते हैं। मेंडलीफ द्वारा बनाए गए आवर्त सारणी में नौ वर्ग और सात आवर्त थे। मेंडलीफ ने उस समय तक ज्ञात सभी तत्वों के शामिल करने के लिए अतिरिक्त बहुत से अज्ञात तत्वों के लिए स्थान रिक्त रखे थे। मेंडलीफ की आवर्त सारणी के दोष। एक, हाइड्रोजन को क्षार धातु एवं हैलोजन जैसे दोहरे व्यवहार के कारण दोनों वर्गों में रखा गया। दो, समान गुण वाले तत्वों को अलग अलग रखा गया जैसे Cu और Hg, Ag और Ti, Au और Pt तथा Ba और Pb।
तीन, उच्च परमाणु भार वाले तत्वों को कम परमाणु भार वाले तत्वों के पहले रखा गया है, जैसे आयोडीन 126.92 को टेल्यूरियम 127.61 के बाद रखा गया है। चार, समस्थानिकों के लिए स्थान नहीं। आठ, पाँच, चार, आठवें वर्ग में तीन तत्वों को एक साथ समूहित करना। आधुनिक आवर्त सारणी, मॉडर्न पीरियोडिक टेबल। आधुनिक आवर्त सारणी मौसले 1913 ईस्वी के नियम पर आधारित है। इसके अनुसार तत्वों के गुण उनके परमाणु संख्या, एटॉमिक नंबर के आवर्त फलन होते हैं। पृष्ठ 335। आधुनिक आवर्त सारणी में आवर्त की संख्या सात होती है एवं वर्ग की संख्या नौ होती है। वर्ग फर्स्ट से लेकर सात तक दो उपवर्गों ए एवं बी में बटे हैं। इस प्रकार उपवर्गों सहित कुछ कुल वर्गों की संख्या 18 है। प्रत्येक आवर्त का प्रथम सदस्य क्षार धातु है और अंतिम सदस्य कोई अक्रिय गैस, इनर्ट गैस। सिर्फ पहले आवर्त का पहला सदस्य हाइड्रोजन है जो अपवाद है। आधुनिक आवर्त सारणी में परमाणु संख्या सत्तावन से लेकर इकहत्तर तक को लैंथेनाइड श्रेणी एवं परमाणु संख्या नवासी से लेकर 103 तक को एक्टिनाइड श्रेणी कहा जाता है। आयनन विभव, आइसोलेशनल पोटेंशियल, ऊर्जा की वो न्यूनतम मात्रा है जो तत्व की एक गैसीय परमाणु की बाह्यतम कक्षा आउटर शेल से एक इलेक्ट्रॉन को निकाल बाहर करने के लिए आवश्यक है। इलेक्ट्रॉन बंधुता, इलेक्ट्रॉन एफिनिटी, जब उदासीन परमाणु एक इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है तो उसके फलस्वरूप उत्पन्न ऊर्जा को इलेक्ट्रॉन बंधुता कहते हैं। वर्ग सात ए के तत्वों की इलेक्ट्रॉन बंधुता उच्च होती है। सबसे अधिक इलेक्ट्रॉन बंधुता क्लोरीन की होती है। विद्युत ऋणात्मकता, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, किसी तत्व की परमाणु की वो क्षमता जिससे वो साझेदारी की इलेक्ट्रॉन जोड़ी को अपनी ओर खींचती है, उसे उस तत्व की विद्युत ऋणात्मकता कहते हैं। यानी ई ए बराबर आयनन विभव धन इलेक्ट्रॉन बंधुता बटे पाँच दशमलव छह। यहाँ पर एक तालिका दी गई है जिसमें गुण वर्ग में ऊपर से नीचे आने पर तथा आवर्त से बाएं दाएं से जाने पर इनकी तालिका है। गुण परमाणु का आकार बढ़ता है वर्ग से ऊपर नीचे आने पर तथा आवर्त में बाएं से दाएं जाने पर घटता है। विद्युत घनात्मकता वर्ग में ऊपर से नीचे आने पर बढ़ती है, आवर्त में बाएं से दाएं जाने पर घटती है। आयनन ऊर्जा वर्ग में ऊपर से नीचे आने पर घटती है, आवर्त में बाएं दाएं से जाने पर बढ़ती है। विद्युत ऋणात्मकता वर्ग में ऊपर से नीचे आने पर घटती है, आवर्त में बाएं दाएं से जाने पर बढ़ती है। इलेक्ट्रॉन प्रीति वर्ग में ऊपर से नीचे आने पर घटती है तथा आवर्त में बाएं दाएं से जाने पर बढ़ती है।
ये थी वो तालिका। फ्लोरीन की विद्युत ऋणात्मकता सबसे अधिक होती है। नोट, निष्क्रिय गैसों का गलनांक निम्न होता है, वही वर्ग चार ए के तत्वों का गलनांक उच्चतम होता है।
GK by Choudhary sir.
पांच, रासायनिक बंधन। इलेक्ट्रॉनों के पुनर्वितरण के फलस्वरूप बने बंधन को परमाणु बंधन एटॉमिक बॉन्ड कहते हैं। परमाणु बंधन तीन प्रकार के होते हैं। एक, वैद्युत संयोजी बंधन इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्ड। दो, सहसंयोजी बंधन कोवैलेंट बॉन्ड। थ्री, उपसहसंयोजी बंधन कोऑर्डिनेटेड बॉन्ड। एक, वैद्युत संयोजी बंधन इलेक्ट्रोवैलेंट बॉन्ड। जब बंध का निर्माण इलेक्ट्रॉन के स्थानांतरण के द्वारा होता है तो उसे वैद्युत संयोजी बंध कहते हैं, जैसे Na plus Cl equal to Na plus Cl या NaCl। आयनिक यौगिक के गुण। एक, आयनिक यौगिक ध्रुवीय घोल में प्रायः घुलनशील होती है। वो घोलक जिनका परावैद्युत स्थिरांक उच्च होता है ध्रुवीय गोलक कहलाता है, जैसे जल, दो द्रवणांक एवं क्वथनांक उच्च होते हैं। तीन, जलीय घोल विद्युत का सुचालक होता है। चार, आयनन की मात्रा प्रायः उच्च होती है। नोट, जालुक ऊर्जा। किसी रवा क्रिस्टल के आयनों को एक दूसरे से अनंत दूरी तक अलग करने के लिए आवश्यक ऊर्जा को जालक ऊर्जा कहते हैं। पृष्ठ 336। दो, सहसंयोजी बंधन कोवैलेंट बॉन्ड। जब दो सदृश या असदृश परमाणु अपनी भ्राम्यतम कक्षा के इलेक्ट्रॉनों का आपस में साझा करके संयोग करते हैं तब उनके बीच स्थित बंध को सहसंयोजन बंधन कहते हैं, जैसे Cl के आठ मॉलिक्यूल्स तथा Cl छह मॉलिक्यूल्स बन के बना Cl2। सहसंयोजी यौगिक के गुण। एक, सहसंयोजी बंधन दृढ़, रिजिड और दिशात्मक डायरेक्शनल होता है, अतः वो विभिन्न स्थानिक अवस्था स्पेशियल अरेंजमेंट में रहते हैं तथा त्रिविम समावयता स्टीरियो आइसोमेरिज्म प्रदर्शित करते हैं। दो, सहसंयोजी यौगिक आणविक रूप में रहते हैं, न कि आयनिक रूप में, इस कारण ये घोल की अवस्था में विद्युत के कुचालक होते हैं। तीन, ताप दाब की सामान्य अवस्था में ये प्रायः गैस, वाष्पशील द्रव एवं मुलायम ठोस पदार्थ होते हैं। चार, इनका द्रवणांक एवं क्वथनांक निम्न होता है। पांच, ध्रुवीय घोलकों में प्रायः अघुलनशील किंतु अध्रुवीय घोलकों में प्रायः घुलनशील होता है। विद्युत ऋणात्मकता एवं बंध की प्रकृति। एक, जब दो परमाणुओं की विद्युत ऋणात्मकता के बीच काफी अंतर हो तब उनके बीच बंधन आयनिक होगा। दो, जब दो परमाणुओं की विद्युत ऋणात्मकता के बीच अंतर हो तब बंधन ध्रुवीय सहसंयोजक होगा। तीन, जब दो परमाणुओं की विद्युत ऋणात्मकता के बीच अंतर शून्य के बराबर होगा तब सहसंयोजी बंधन होगा। तीन, उप सहसंयोजी बंधन कोऑर्डिनेट बॉन्ड।
ऐसा बंध जो दो परमाणुओं के बीच एक इलेक्ट्रॉन जोड़ी की साझेदारी से बनता है, किंतु साझेदारी का इलेक्ट्रॉन जोड़ी सिर्फ एक ही परमाणु द्वारा प्रदत्त होती है। उपसहसंयोजी बंधन में जो परमाणु इलेक्ट्रॉन जोड़ी प्रदान करता है उसे प्रदाता डोनर कहते हैं और जो परमाणु इलेक्ट्रॉन जोड़ी को स्वीकार करता है उसे स्वीकारक एक्सेप्टर कहते हैं। जैसे H2SO4 के निर्माण में यहाँ पर H2SO4 की रिएक्शन दिए है। यहाँ दो उपसहसंयोजी बंध हैं। इस विषय में और अधिक जानकारी के लिए आप अपने मित्र से संपर्क कर सकते हैं। हाइड्रोजन बंध HFO या N के संयोग से बने यौगिक के अणु ध्रुवीय होते हैं, जैसे HF, H2O, NH3 आदि। HF अणु में H विद्युत धनात्मक एवं F विद्युत ऋणात्मक तत्व हैं। अतः H और F के बीच सहसंयोजक बंधन में संलग्न इलेक्ट्रॉन युग्म थोड़ा F की ओर खींच जाता है, फलतः F परमाणु पर थोड़ा ऋण आवेश एवं H परमाणु पर थोड़ा धन आवेश आ जाता है। अतः एक HF अणु का विद्युत धनात्मक सिरा दूसरे HF अणु के विद्युत ऋणात्मक सिरे को अपनी ओर खींच लेता है। Dot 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 H dash F dot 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 H dash F dot dot dot. ये आकर्षण दो HF अणुओं के बीच एक नए प्रकार के बंधन को सृजन करता है, जिसे हाइड्रोजन बंधन कहते हैं। हाइड्रोजन बंधन जल एवं HCN hydrogen cyanide में है। H2S में हाइड्रोजन बंधन नहीं है। हाइड्रोजन बंधन एक कमजोर स्थिर वैद्युत आकर्षण बल है जो सहसंयोजक बंधन से कमजोर होता है। हाइड्रोजन बंधन सिर्फ फ्लोरीन, ऑक्सीजन एवं नाइट्रोजन के यौगिकों में ही पाया जाता है। बंधन ऊर्जा का क्रम एकल बंधु पृष्ठ तीन सौ सैंतीस। सिग्मा बंध सिग्मा बॉन्ड। जब दो परमाणुओं के ऑर्बिटल एक दूसरे से एक रैखिक अक्ष पर अतिव्यापन करते हैं तब दोनों परमाणुओं के बीच बने बंधन को सिग्मा बंधन कहते हैं। संकरण हाइब्रिडाइजेशन प्रमुख प्रकार। एक sp संकरण, ये रेखीय आकृति का होता है। दो sp2 संकरण, ये त्रिकोणीय आकृति का होता है। तीन sp3 संकरण, ये त्रिकोणीय पिरामिडी आकृति का होता है। चार sp3d संकरण, ये त्रिकोणीय द्वि पिरामिडीय आकृति का होता है। पाँच sp3d2 संकरण, ये अष्टफलकीय आकृति का होता है। छह sp3d3 संकरण, ये पंचभुजीय द्वि पिरामिडी आकृति का होता है। पाई बंध बॉन्ड पाई बॉन्ड जब दो परमाणिक ऑर्बिटलों के पार्श्व अतिव्यापन होता है तो इससे निर्मित बंधन को पाई बंधन कहते हैं।
छह, ऑक्सीकरण एवं अवकरण, ऑक्सीडेशन। विद्युत ऋणात्मक परमाणु या मूलक का अनुपात बढ़ना या धन आवेश का बढ़ना या इलेक्ट्रॉन का त्याग ऑक्सीकरण कहलाता है, जैसे Na, Na square धन प्लस ई ऑक्सीकरण, Fe plus plus, Fe plus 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 E ऑक्सीकरण। अवकरण रिडक्शन। विद्युत धनात्मक परमाणु या मूलकों के अनुपात का बढ़ जाना या धन आवेश का घट जाना या इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करना अवकरण कहलाता है, जैसे Cu plus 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 two E arrow Cu अवकरण, Cl two plus two E arrow Cl minus अवकरण। रेडॉक्स अभिक्रिया, रेडॉक्स रिएक्शन। ऑक्सीकरण अवकरण की क्रियाएं साथ साथ होती हैं, अर्थात जब एक पदार्थ इलेक्ट्रॉन त्याग करता है तो दूसरा उसे ग्रहण करता है, इसे ही रेडॉक्स अभिक्रिया कहते हैं। अवकारक रिड्यूसिंग एजेंट और रेड्यूक्टेंट। जिस पदार्थ का ऑक्सीकरण होता है अर्थात जो पदार्थ इलेक्ट्रॉन का त्याग करता है उसे अवकारक कहते हैं। कुछ प्रमुख अवकारक हैं H2, CO, H2S, SO2, C, SnCl2 आदि। ऑक्सीकारक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट और ऑक्सीडेंट। जिस पदार्थ का अवकरण होता है अर्थात जो पदार्थ इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है ऑक्सीकारक कहलाता है। कुछ प्रमुख ऑक्सीकारक हैं O2, O3, H2, O2, HNO3, KMnO4, K2Cr2O7 आदि। ऑक्सीकारक एवं अवकारक दोनों जैसा आचरण करने वाला पदार्थ है hydrogen sulphide H2S, hydrogen peroxide H2O2, sulphur dioxide SO2, nitrous अम्ल HNO2 आदि। ऑक्सीकरण संख्या ऑक्सीडेशन नंबर। किसी तत्व की ऑक्सीकरण संख्या वो संख्या है जो किसी अणु या आयन में उस परमाणु पर आवेशों की संख्या को बताती है। यदि उस अणु या आयन से शेष सभी परमाणुओं को संभावित आयनों के रूप में अलग कर दिया जाए, जैसे Mn की ऑक्सीकरण संख्या KMnO4 में KMnO4 arrow plus one plus X plus bracket minus eight bracket close बराबर शून्य, x minus seven बराबर zero, x is equal to seven. अतः KMnO4 में Mn की ऑक्सीकरण संख्या सात है। ऑक्सीकारक वो पदार्थ जो किसी दूसरे पदार्थ का ऑक्सीकरण संख्या बढ़ा देता है। अवकारक वो पदार्थ जो किसी दूसरे पदार्थ की ऑक्सीकरण संख्या को घटा देता है। ऑक्सीकरण वो अभिक्रिया जिसमें किसी परमाणु की ऑक्सीकरण संख्या का मान बढ़ जाता है, ऑक्सीकरण कहते हैं। अवकरण वो अभिक्रिया जिसमें किसी परमाणु की ऑक्सीकरण संख्या घट जाती है, उसे अवकरण कहते हैं। पृष्ठ 338।
सात, अम्ल, भस्म एवं लवण। अम्ल, एसिड। अम्ल वो यौगिक पदार्थ हैं जिनमें हाइड्रोजन प्रतिस्थाप्य के रूप में रहता है। आरहेनियस के अनुसार अम्ल एक ऐसा यौगिक है जो जल में घुलकर H plus ion देता है। बा रॉनस्टेड एवं लॉरी सिद्धांत के अनुसार according to Bronsted and Lowry's theory, अम्ल वो पदार्थ है जो किसी दूसरे पदार्थ को प्रोटॉन प्रदान करने की क्षमता रखता है। लुईस इलेक्ट्रॉनिक सिद्धांत के अनुसार according to Lewis electronic theory, अम्ल वो यौगिक है जिसमें इलेक्ट्रॉन की एक निर्जन जोड़ी लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन स्वीकार करने की प्रवृत्ति होती है। अम्ल स्वाद में खट्टे होते हैं। अम्ल का जलीय विलयन नीले लिटमस को लाल कर देता है। अम्लों के उपयोग। एक, खाने के काम में जैसे खट्टे दूध, लैक्टिक अम्ल, सिरका एवं अचार, एसिटिक अम्ल, सोडा वाटर एवं अन्य पेय, कार्बनिक अम्ल, अंगूर, टार्ट्रिक अम्ल, सेब, मौलिक अम्ल, नींबू एवं नारंगी, साइट्रिक अम्ल। दो, खाना पचाने में HCl अम्ल का उपयोग होता है। तीन, नाइट्रिक अम्ल का प्रयोग सोना एवं चांदी के शुद्धिकरण में किया जाता है। चार, लोहा पर जस्ते की परत चढ़ाने के पहले लोहा को साफ करने में H2SO4 एवं HNO3 का प्रयोग किया जाता है। नोट, कपड़े से जंग के धब्बे हटाने के लिए ऑक्जेलिक अम्ल प्रयुक्त किया जाता है। कुछ प्राकृतिक अम्ल। प्राकृतिक स्रोत सिरका अम्ल, एसिटिक अम्ल, संतरा, सिट्रिक अम्ल, इमली, टार्टरिक अम्ल, टमाटर, ऑक्सेलिक अम्ल, दही, खट्टा दूध, लैक्टिक अम्ल, नींबू, सिट्रिक अम्ल, चींटी का डंक, मैथेनाइक अम्ल, नेटल का डंक, मैथेनाइक अम्ल। कुछ अम्लों की प्रबलता घटते क्रम में HCl smaller than HNO3 smaller than H2SO4 smaller than CH3 COOH। अम्लराज एक्वा रीजिया। ये तीन अनुपात एक के अनुपात में सांद्र हाइड्रोक्लोरिक अम्ल एवं सांद्र नाइट्रिक अम्ल का ताज़ा मिश्रण होता है। ये सोना एवं प्लेटिनम को गलाने में समर्थ होता है। भस्म बेस, ऐसा यौगिक जो अम्ल से प्रतिक्रिया कर लवण एवं जल देता है भस्म कहलाता है। ब्रॉन्स्टेड लॉरी के सिद्धांत के अनुसार वो यौगिक जिसमें प्रोटॉन ग्रहण करने की क्षमता हो भस्म कहलाता है। लुईस इलेक्ट्रॉनिक सिद्धांत के अनुसार according to Lewis electronic theory, वो यौगिक जिसमें इलेक्ट्रॉन की एक निर्जन जोड़ी प्रदान करने की क्षमता होती है भस्म कहलाता है। भस्म दो प्रकार के होते हैं। एक, जल में विलय भस्म, वैसा भस्म जो जल में विलय हो और क्षार कहलाता है। ये लाल लिटमस पत्र को नीला कर देता है तथा स्वाद में कड़वा होता है, जैसे potassium hydroxide, KOH, sodium hydroxide, NaOH आदि। दो, जल में अविलय भस्म, यह अम्ल के साथ प्रतिक्रिया कर लवण एवं जल बनाते हैं, लेकिन क्षार के अन्य गुण प्रदर्शित नहीं करते हैं, Z जैसे ZnO, CuOH2, FeO, Fe2O3 आदि। कुछ प्रमुख भस्मों के उपयोग। एक, calcium hydroxide bracket CA Short bracket O H two bracket close. एक, घरों में चूना पोतने में। दो, गारा एवं प्लास्टर बनाने में। तीन, ब्लीचिंग पाउडर बनाने में। चार, चमड़ा के ऊपर का बाल साफ करने में। पांच, जल को मृदु बनाने में। छह, अम्ल के जलन पर मरहम पट्टी करने में। पृष्ठ तीन सौ उनतालीस। दो, कास्टिक सोडा या सोडियम हाइड्रोक्साइड NaOH। एक, साबुन बनाने में। दो, पेट्रोलियम साफ करने में। तीन, दवा बनाने में। चार, कपड़ा एवं कागज बनाने में। पांच, कारखानों को साफ करने में। तीन, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया या मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड MgOH2 पेट की अम्लीयता को दूर करने में। लवण साल्ट अम्ल एवं भस्म की प्रतिक्रिया के फलस्वरूप लवण एवं जल का निर्माण होता है। NaOH plus HCl arrow NaCl plus H2O। कुछ प्रमुख लवणों के उपयोग। एक, साधारण नमक या सोडियम क्लोराइड NaCl खाने के रूप में एवं अचार के परिरक्षण में इसका उपयोग होता है। दो, खाने का सोडा या सोडियम बाइकार्बोनेट NaHCO3 पेट की अम्लीयता को दूर करने एवं अग्निशामक यंत्रों में इसका उपयोग किया जाता है। तीन, धोबन सोडा या सोडियम कार्बोनेट Na2CO3 10H2O कपड़ा धोने में इसका उपयोग होता है। चार, कास्टिक सोडा या सोडियम हाइड्रोक्साइड NaOH इसका उपयोग अपमार्जक का चूर्ण बनाने में किया जाता है। पांच, पोटेशियम नाइट्रेट KNO3 बारूद बनाने में इसका उपयोग होता है। पीएच स्केल किसी विलयन की अम्लीयता या क्षारीयता को कुछ सामान्य पदार्थों का पीएच मान व्यक्त करने के लिए पीएच मापदंड का प्रयोग किया जाता है। पीएच बराबर minus log bracket H plus bracket close अर्थात किसी विलयन में हाइड्रोजन आयनों के सांद्रण के व्युत्क्रम के लघुगणक को उस विलयन का पीएच कहते हैं। किसी विलयन का पीएच मान सात से कम होने पर वो विलयन अम्लीय होता है और पीएच मान सात से अधिक होने पर वो विलयन क्षारीय होता है। हमारा शरीर सात दशमलव शून्य से सात दशमलव आठ पीएच परास के बीच कार्य करता है। जीवित प्राणी केवल संकीर्ण पीएच परास में ही जीवित रह सकते हैं। वर्षा के जल की पीएच मान जब पाँच दशमलव छह से कम हो जाती है तो वो अम्लीय वर्षा कहलाती है। पीएच परिवर्तन के कारण दंत क्षय। मुंह के पीएच का मान पाँच दशमलव पाँच से कम होने पर दांतों का क्षय प्रारंभ हो जाता है। दांतों का इनेमल कैल्शियम फास्फेट का बना होता है, जो शरीर का सबसे कठोर पदार्थ है। ये जल में नहीं घुलता, लेकिन मुंह की पीएच का मान पाँच दशमलव पाँच से कम होने पर संक्षारित हो जाता है। कुछ सामान्य पदार्थों का पीएच मान। समुद्री जल आठ दशमलव चार, रक्त सात दशमलव चार, लार छह दशमलव पाँच, दूध छह दशमलव चार, मूत्र छह, शराब दो दशमलव आठ, सिरका दो दशमलव चार, नींबू दो दशमलव दो।
आठ, विलयन। विलयन दो या दो से अधिक पदार्थों का समांग मिश्रण है, जिसमें किसी निश्चित ताप पर विलेय और विलायक की आपेक्षिक मात्राएं एक निश्चित सीमा तक निरंतर परिवर्तित हो सकती हैं। किसी विलयन में विलेय के कणों की त्रिज्या 10 की पावर माइनस सात सेंटीमीटर से कम होती है, अतः इन कणों को सूक्ष्मदर्शी द्वारा भी नहीं देखा जा सकता है। विलयन स्थायी एवं पारदर्शक होता है। विलेय और विलायक, सॉल्यूट एंड सॉल्वेंट। विलयन में जो पदार्थ अपेक्षाकृत अधिक मात्रा में होता है उसे विलायक कहते हैं तथा जो पदार्थ कम मात्रा में उपस्थित रहते हैं उसे विलेय कहते हैं। पृष्ठ 340। जिस विलायक का हाइड्रोइलेक्ट्रिक नियतांक जितना अधिक होता है वो उतना ही अच्छा विलायक माना जाता है। जल का हाइड्रोइलेक्ट्रिक नियतांक का मान अधिक होने के कारण इसे सार्वत्रिक विलायक कहा जाता है। विलायक का उपयोग एक औषधि के निर्माण में, दो निर्जल धुलाई में पेट्रोलियम, बेंजीन, ईथर जैसे विलायकों का, तीन ईत्र निर्माण में, चार अनेक प्रकार के पेय व खाद्य पदार्थों के निर्माण में। विलयन के प्रकार। एक ठोस में ठोस का विलयन, मिश्र धातुएं जैसे पीतल, तांबा में जस्ता। दो ठोस में द्रव का विलयन, थैलियम में पारा का विलयन। तीन ठोस में गैस का विलयन, कपूर में वायु का विलयन। चार द्रव में ठोस का विलयन, पारा में लेड का विलयन। पांच द्रव में द्रव का विलयन, जल में अल्कोहल का विलयन। छह द्रव में गैस का विलयन, जल में कार्बन डाइऑक्साइड का विलयन। सात गैस में ठोस का विलयन, धुआं, वायु में आयोडीन का विलयन। आठ गैस में द्रव का विलयन, कोहरा, बादल, अमोनिया गैस का जल में विलयन। नौ गैस में गैस का विलयन, वायु गैसों का मिश्रण। संतृप्त विलयन, सैचुरेटेड सॉल्यूशन। किसी निश्चित ताप पर बना ऐसा विलयन जिसमें विलेय पदार्थ की अधिकतम मात्रा घुली हुई हो, संतृप्त विलयन कहलाता है। असंतृप्त विलयन, अनसैचुरेटेड सॉल्यूशन। किसी निश्चित ताप पर बना ऐसा विलयन जिनमें विलेय पदार्थ की और अधिक मात्रा उस ताप पर धुलाई जा सकती है, असंतृप्त विलयन कहलाता है। अति संतृप्त विलयन, सुपर सैचुरेटेड सॉल्यूशन। ऐसा संतृप्त विलयन जिसमें विलेय की मात्रा उस विलयन को संतृप्त करने के लिए आवश्यक विलेय की मात्रा से अधिक घुली हुई हो, अति संतृप्त विलयन कहलाता है। विलेयता, सॉल्युबिलिटी। किसी निश्चित ताप और दाब पर 100 ग्राम विलायक में घुलने वाली विलेय की अधिकतम मात्रा को उस विलेय पदार्थ की उस विलायक में विलेयता कहते हैं। विलेयता बराबर विलेय की मात्रा बटे विलायक की मात्रा गुणा 100। किसी पदार्थ की विलायक में विलेयता विलायक तथा विलेय की प्रकृति पर ताप एवं दाब पर निर्भर करती है। विलेयता पर ताप का प्रभाव। सामान्यतः ठोस पदार्थों की विलेयता ताप बढ़ाने से बढ़ती है। कुछ ठोस पदार्थों की विलेयता ताप बढ़ाने से घटती है, जैसे sodium sulphate, calcium hydroxide, calcium citrate आदि। किसी द्रव में गैस की विलेयता ताप बढ़ने से घटती है।
विलेयता पर दाब का प्रभाव। दाब बढ़ाने पर द्रव में गैस की विलेयता बढ़ती है। विलयन का सांद्रण कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्यूशन। किसी विलायक या विलयन की इकाई मात्रा में उपस्थित विलेय की मात्रा को विलयन का सांद्रण कहते हैं। जिस विलयन में विलेय की पर्याप्त मात्रा घुली रहती है उसे सांद्र विलयन कहा जाता है और जिसमें विलेय की कम मात्रा घुली रहती है उसे तनु विलयन कहा जाता है। सभी तनु विलयन असंतृप्त विलयन होते हैं। जो विलयन जितना ही अधिक तनु होता है वो उतना ही अधिक असंतृप्त होता है। पृष्ठ 341। परिक्षेपण डिस्पर्जन। जब किसी पदार्थ के कण, परमाणु, अणु या आयन दूसरे पदार्थ के कणों के इर्द गिर्द छितरा दिए जाते हैं तो ये क्रिया परिक्षेपण कहलाती है। पहले पदार्थ को परिक्षेपित पदार्थ और दूसरे को परिक्षेपण माध्यम कहा जाता है। परिक्षेपण के फलस्वरूप दो प्रकार के पदार्थ बनते हैं। एक, विषमांग पदार्थ निलंबन एवं कोलाइड। दो, समांग पदार्थ वास्तविक विलयन। निलंबन सस्पेंशन। इसमें परिक्षेपित कणों का आकार 10 की पावर माइनस तीन सेंटीमीटर से 10 की पावर माइनस चार सेंटीमीटर या इससे अधिक होता है। इन्हें आंखों से देखा जा सकता है। इसके कण छन्ना पत्र के आर पार नहीं आ जा सकते। ये अस्थायी होते हैं तथा इनके कणों में परिक्षेपण माध्यम से अलग हो जाने की प्रवृत्ति पाई जाती है। उदाहरण, नदी का गंदा पानी, वायु वायु में धुआं आदि। दो, कोलाइड। इसमें परिक्षेपित कणों का आकार 10 की पावर माइनस पाँच सेंटीमीटर और 10 की पावर माइनस सात सेंटीमीटर के बीच होता है। इसके कणों को नग्न आंखों की सहायता से नहीं देखा जा सकता, बल्कि सूक्ष्मदर्शी की सहायता से देखा जा सकता है। इसके कण छन्ना पत्र के आर पार आ जा सकते हैं, लेकिन चर्म पत्र से नहीं निकल सकते। इसके कणों में परिक्षेपण माध्यम से अलग हो जाने की बहुत कम प्रवृत्ति पाई जाती है। उदाहरण दूध, गोंद, रक्त, स्याही आदि। कोलाइड के विभिन्न प्रकार। सोल। वैसा कोलाइड जिसमें ठोस कण द्रव में परिक्षेपित होते हैं उसे सोल कहा जाता है। रबड़ के दास्तानों का निर्माण विद्युत लेपन द्वारा रबड़ सोल से किया जाता है। जेल। वैसा कोलाइड जिसमें ठोस कण द्रव में समान रूप से परिक्षेपित तो होते ही हैं, पर उनमें प्रवाहता फ्लो नहीं होती है, जेल कहलाती है। जैसे जेली और जिलेटिन। एरोसोल। किसी गैस में द्रव या ठोस कणों का परिक्षेपण एरोसोल कहलाता है। जरी जब परिक्षेपित कण ठोस होता है तो ऐसे एरोसोल का धुआं स्मोक कहा जाता है। जब परिक्षेपित पदार्थ द्रव होता है तो ऐसे एरोसोल को कोहरा कहा जाता है। नोट, जब परिक्षेपण का माध्यम जल, अल्कोहल एवं बेंजीन हो तो कोलाइडों को क्रमशः हाइड्रोसोल, अल्कोहलस एवं बेंजोसोल कहते हैं। पायस एमल्जन। जब किसी कोलाइड में एक द्रव के सारे कण दूसरे द्रव के सारे कणों में परिक्षेपित तो हो जाते हैं लेकिन घुलते नहीं हैं तो इस कोलाइड को पायस कहते हैं। पायस बनाने की प्रक्रिया को पायसीकरण कहते हैं। दूध एक प्राकृतिक पायस है जबकि पेंट एक कृत्रिम पायस।
कॉड लिवर तेल जिसमें तेल जल के कण तेल में परिक्षेपित होते हैं भी पायस का उदाहरण है। सबसे बड़े पैमाने का पायसीकरण के रूप में साबुनों और डिटर्जेंट का प्रयोग किया जाता है। इनकी पायसीकरण की प्रकृति कपड़ों को धोने में सहायता करती है। पायसी कारकों का प्रयोग अयस्कों के सांद्रण में भी किया जाता है। झाग फॉर्म्स। द्रव में गैस का परिक्षेपण झाग कहलाता है। ये साबुन से उत्पन्न होते हैं। वास्तविक विलयन ट्रू सॉल्यूशन। इनके कण आणविक आकार वाले होते हैं, अर्थात इनके कणों का आकार 10 की पावर माइनस सात से 10 की पावर माइनस आठ सेंटीमीटर होता है। इसके कण छन्ना पत्र के आर पार आसानी से आ जा सकते हैं। ये सबसे स्थायी एवं पारदर्शक होता है। ये आंख तथा सूक्ष्मदर्शी से दिखाई नहीं देते हैं। अपोहन डायलिसिस। कोलाइडी विलयन को वास्तविक विलयन से पृथक करने की प्रक्रिया अपोहन कहलाती है, अर्थात इस विधि द्वारा कोलाइडी विलयन को शुद्ध किया जाता है। ब्राउनी गति ब्राउनियन मूवमेंट। कोलाइडी विलयन के कण लगातार इधर उधर भागते रहते हैं, इसे ब्राउनी गति कहते हैं। ये गति कोलाइड कणों की प्रकृति पर निर्भर भागते रहते हैं, निर्भर नहीं करती है। कण जितने ही सूक्ष्म होते हैं तथा माध्यम की श्यानता जितनी ही कम होती है एवं ताप जितना ही अधिक होता है, ये गति उतनी ही तेज होती है। पृष्ठ 341। स्कंदन कोएगुलेशन। जब कोलाइडी विलयन में कोई विद्युत अपघट्य मिलाते हैं तो कोलाइडी कणों का आवेश उदासीन हो जाता है और उसका अवक्षेपण हो जाता है, इसे स्कंदन कहते हैं। टिंडल प्रभाव। जब किसी कोलाइडी विलयन में तीव्र प्रकाश गुजरते हैं और इसके लंबवत रखे सूक्ष्मदर्शी से देखते हैं तो कोलाइडी कण काली पृष्ठभूमि में आलपिन की नोक की भांति चमकने लगते हैं, इसे टिंडल प्रभाव कहते हैं। टिंडल प्रभाव का कारण प्रकाश का प्रकीर्णन है। वास्तविक विलयन और कोलाइडी विलयन में अंतर। वास्तविक विलयन एक वास्तविक विलयन में पदार्थ विलय के कणों का आकार व्यास 10 की पावर माइनस सात से कम रहता है। कोलाइडी विलयन एक कोलाइडी विलयन में पदार्थ विलय के कणों का आकार व्यास प्राय 10 की पावर माइनस सात सेंटीमीटर और 10 की पावर माइनस पाँच सेंटीमीटर के बीच रहता है। वास्तविक विलयन दो इस पदार्थ के कण हर अवस्था में अदृश्य होते हैं। कोलाइडी विलयन दो कोलाइडी कणों से उत्पन्न प्रकाश प्रकीर्णन को अल्ट्रा माइक्रोस्कोप द्वारा देखा जा सकता है। वास्तविक विलयन तीन इसमें पदार्थ का कण प्रकाश का प्रकीर्णन नहीं करते। कोलाइडी विलयन तीन ये कण प्रकाश का प्रकीर्णन करते हैं। चार इस विलयन का परासरणी दाब अधिक होता है। कोलाइडी विलयन चार इसका परासरणी दाब अपेक्षाकृत कम होता है। पांच ये समांग तथा एकांगी प्रावस्था वाला होता है। कोलाइडी विलयन पांच ये विषमांग तथा दो प्रावस्था वाला होता है।
बफर विलयन, बफर सॉल्यूशन, वो विलयन जो कि अम्ल या क्षार की साधारण मात्राओं को अपनी प्रभावी अम्लता या क्षारता में पर्याप्त परिवर्तन किए बिना अवशोषित कर लेता है, इसे बफर विलयन कहते हैं। जैसे सोडियम एसिडेट तथा एसिटिक अम्ल का मिश्रण एक प्रभावी बफर है जब उसे पानी में विलीन किया जाता है। विलयन का रंग सूचक मिथाइल ऑरेंज अम्लीय विलयन गुलाबी, क्षारीय विलयन पीला, उदासीन विलयन नारंगी। लिटमस अम्लीय विलयन लाल, क्षारीय विलयन नीला, उदासीन विलयन बैंगनी। फिनाल फैथिलीन अम्लीय विलयन रंगहीन, क्षारीय विलयन गुलाबी, उदासीन विलयन रंगहीन। नौ कार्बन एवं उसके यौगिक। कार्बन एक अधातु है, इसकी परमाणु संख्या छह है। इसे आधानुक आधुनिक आवर्त सारणी के वर्ग चार में ए में रखा गया है। अपरूपता एलोट्रॉपी, वैसे पदार्थ जिनके रासायनिक गुण समान हो एवं भौतिक गुण भिन्न हो अपरूप कहलाते हैं और इस घटना को अपरूपता कहते हैं। कार्बन के दो मुख्य अपरूप हैं, एक हीरा एवं दो ग्रेफाइट। हीरा के प्रमुख गुण हैं, एक ये ताप एवं विद्युत का कुचालक होता है। दो ये दुनिया का सबसे कठोर पदार्थ है, ये किसी भी द्रव में नहीं घुलता है, इस पर अम्ल, क्षार आदि का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। तीन इसके रवे घनाकार होते हैं। पृष्ठ तीन सौ तिरालीस। चार इसका अपरिवर्तनांक दो दशमलव चार एक सात होता है, अतः पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण ये बहुत चमकता है। इस पर रेडियम से निकलने वाली एक्स किरणों के पड़ने पर यह हरा रंग प्रदर्शित करता है। पाँच शुद्ध हीरा पारदर्शक एवं रंगहीन होता है। कुछ हीरे काले होते हैं जिन्हें बोट कहते हैं। इसका उपयोग शीशा काटने में किया जाता है। ग्रेफाइट के प्रमुख गुण, एक ये विद्युत का सुचालक होता है। दो इसका आपेक्षिक घनत्व दो दशमलव दो होता है। तीन कागज पर रगड़ने पर ये उस पर काला निशान बना देता है, इसीलिए इसको काला शीशा भी कहते हैं। ग्रेफाइट का उपयोग पेंसिल बनाने में, परमाणु भट्टी में इलेक्ट्रोड के रूप में एवं कार्बन आर्क बनाने में किया जाता है। हीरा में कार्बन sp3 एवं ग्रेफाइट में कार्बन sp2 प्रसंकरित रहता है। हाइड्रोकार्बन, कार्बन एवं हाइड्रोजन के यौगिक को हाइड्रोकार्बन कहते हैं। हाइड्रोकार्बन का एक प्राकृतिक स्रोत पेट्रोलियम कच्चा तेल है, जिसे प्रकृति द्वारा पृथ्वी में कुछ विशेष प्रकार के अवसादी चट्टानों सेडिमेंट्री रॉक्स के बीच बने भंडारों में संरक्षित किया गया है। हाइड्रोकार्बन तीन प्रकार के होते हैं। एक, संतृप्त हाइड्रोकार्बन सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन। जिस हाइड्रोकार्बन में प्रत्येक कार्बन परमाणु की चारों संयोजकताएं एक सहसंयोजी आबंधों द्वारा संतुष्ट होती है, उसे संतृप्त हाइड्रोकार्बन या एल्केन कहते हैं। एल्केन श्रेणी की सामान्य सूत्र C N H two N plus two द्वारा दर्शाया जा सकता है, जहां N किसी अणु में उपस्थित कार्बन परमाणुओं की संख्या दर्शाता है। मीथेन, ईथेन, प्रोपेन, ब्यूटेन आदि एल्केन के प्रमुख उदाहरण हैं।
दो, असंतृप्त हाइड्रोकार्बन, अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन। वो हाइड्रोकार्बन जिनमें कम से कम दो निकटस्थ कार्बन परमाणु आपस में द्विबंध अथवा त्रिबंध बनाकर अपनी संयोजकता को संतुष्ट करते हैं, असंतृप्त हाइड्रोकार्बन कहलाते हैं। द्विबंध वाला असंतृप्त हाइड्रोकार्बन को एल्कीन कहते हैं। एल्कीन श्रेणी का सामान्य रासायनिक सूत्र C N H two N होता है। इस श्रेणी का पहला सदस्य एथीन सी टू एच फोर है। त्रिबंध वाला असंतृप्त हाइड्रोकार्बन एल्काइन कहलाता है। एल्काइन का सामान्य रासायनिक सूत्र C N H two N minus दो होता है। सबसे सरल एल्काइन एथाइन कोष्ठक में सी टू एच टू और एच माइनस सी त्रिबंध यानी तीन dash three bond C minus H है। तीन, aromatic hydrocarbon. Benzene C six H six सरलतम एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन है। इसकी संरचना वलय होती है जो निम्न है। यहाँ पे दो संरचनाएं दी गई हैं। संबंधित चित्र के लिए अधिक जानकारी के लिए आप अपने संबंधित मित्र से या अपने सहयोगी से जान सकते हैं। पृष्ठ तीन सौ चवालीस। समावयवता आइसोमेरिज्म। जब दो या दो से अधिक यौगिकों के अणुसूत्र समान होते हैं परंतु उनके गुणों में अंतर होता है, तब इस विशेष गुण को समावयवता कहते हैं और प्रांत यौगिक एक दूसरे के समावयवी कहलाते हैं। इसके दो मुख्य प्रकार हैं। एक, संरचनात्मक समावयता, ये परमाणु के भिन्न बंधों के कारण उत्पन्न होती है। दो, त्रिविम समावयवता, यह अंतरिक्ष में परमाणुओं के भिन्न प्रबंध के कारण उत्पन्न होती है। बहुलकीकरण पॉलीमेराइजेशन, जब एक ही यौगिक के दो अथवा अधिक अणु आपस में संयोग करके एक बड़ा अणु बनाते हैं तब इस अभिक्रिया को बहुलीकरण कहा जाता है। इस अभिक्रिया में भाग लेने वाले अणु को मोनोमर और उत्पाद को पॉलीमर बहुलक कहते हैं। बहुलकीकरण की विशेषताएं। एक, इसमें एक ही यौगिक के अणु परस्पर संयोग करते हैं। दो, किसी भी अणु का निष्कर्षण नहीं होता है। तीन, बहुलक का अणुभार मूल यौगिक के अणुभार का गुणक होता है। प्राकृतिक बहुलक के उदाहरण हैं स्टार्च एवं सेल्यूलोज। प्लास्टिक प्राकृतिक प्लास्टिक का उदाहरण है लाहा। रासायनिक विधि से तैयार प्लास्टिक दो प्रकार के होते हैं। एक, थर्मोप्लास्टिक एवं दो, थर्मोसेटिंग प्लास्टिक। एक, थर्मोप्लास्टिक, ये गर्म करने पर मुलायम तथा ठंडा करने पर कठोर हो जाता है। ये गुण इसमें सदैव मौजूद रहता है, चाहे इसे कितनी बार ठंडा व गर्म किया जाए। जिन कार्बनिक यौगिकों के अंत में एक द्विबंध रहता है उनके योग बहुलकीकरण से थर्मोप्लास्टिक बनते हैं। उदाहरण पॉलीस्टाइरीन, पॉलीथीन, नायलॉन तथा पॉलीवाइनिल क्लोराइड, टेफ्लॉन आदि।
पॉलिथीन एथिलीन C2H4 को उच्च ताप एवं उच्च दाब पर बहुलकीकरण के फलस्वरूप प्राप्त होता है। इसका उपयोग तार के ऊपर का आवरण, पैकिंग थैलियां बनाने में होता है। पॉलीस्टाइरीन फेनिल एथिलीन के बहुलकीकरण के फलस्वरूप प्राप्त होता है। इसका उपयोग अम्ल रखने की बोतल, सेलों के कवर आदि बनाने में होता है। पॉलीविनाइल क्लोराइड वाइनल क्लोराइड के बहुलकीकरण से प्राप्त होता है। इसका उपयोग पतली चादरें, फिल्म, बरसाती सीट कवर आदि बनाने में होता है। तीन, थर्मोसेटिंग प्लास्टिक। ये वो प्लास्टिक है जो पहली बार गर्म करते समय मुलायम हो जाता है और उसे इच्छित आकार में ढाल दिया जाता है। इसे पुनः गर्म करके मुलायम नहीं बनाया जा सकता है। इस प्रकार के अनुत्क्रमणीय बहुलकों को तापदृढ़ बहुलक कहते हैं। उदाहरण, बैकेलाइट तथा मेलामाइन। बैकेलाइट ये फिनॉल तथा फॉर्माल्डिहाइड को सोडियम हाइड्रोक्साइड की उपस्थिति में गर्म करके प्राप्त किया जाता है। इसका उपयोग रेडियो, टेलीविजन आदि के केस, बाल्टी आदि बनाने में किया जाता है। रबड़। रबड़ दो प्रकार का होता है, एक प्राकृतिक एवं दो संश्लिष्ट। प्राकृतिक रबड़ ये आइसोप्रीन का बहुलक होता है, ये थर्मोप्लास्टिक है। वल्कनीकरण, वल्कनाइजेशन। प्राकृतिक रबड़ को सल्फर के साथ मिलाकर गर्म करने की क्रिया वल्कनीकरण कहलाता है। इसके बाद रबड़ एक निश्चित आकार ग्रहण कर लेता है। इस प्रकार के रबड़ का उपयोग दस्ताना, gloves, rubber band, rubber bands बनाने में किया जाता है। रबड़ आसानी से कार्बन डाइसल्फाइड में घुल जाता है। प्राकृतिक रबड़ काफी मुलायम होता है। इसे कठोर बनाने के लिए इसमें कार्बन मिलाया जाता है। तब इसका प्रयोग ट्यूब, टायर आदि बनाने में किया जाता है। पृष्ठ 345। संश्लिष्ट रबड़, सिंथेटिक रबड़। एक, नियोप्रीन। दो, क्लोरोब्यूटाडाइन के बहुलकीकरण से बनता है। इसका उपयोग विद्युत रोधी पदार्थ, इंसुलेटिंग मटेरियल, विद्युत तार से बन इलेक्ट्रिक केबल, कन्वेयर बेल्ट, खनिज तेल ले जाने वाले पाइप बनाने में किया जाता है। दो, थाइकॉल। ये दूसरा कृत्रिम रबड़ है जो डाइक्लोरोईथेन को पॉलीसल्फाइड की प्रतिक्रिया से बनाया जाता है। इसका उपयोग खनिज तेल ले जाने वाले पाइप बनाने में, विलायक जमा करने वाला टैंक, सॉल्वेंट स्टोरेज टैंक आदि बनाने में किया जाता है। नोट, थाइकॉल रबड़ को ऑक्सीजन मुक्त करने वाले रसायनों के साथ मिलाकर रॉकेट इंजनों में ठोस ईंधन के रूप में प्रयोग किया जाता है। रेशे, फाइबर्स। वो श्रृंखला युक्त ठोस जिनकी लंबाई चौड़ाई की अपेक्षा सैकड़ों या हजारों गुना अधिक हो, रेशे कहलाते हैं। रासायनिक रेशे। नायलॉन। नायलॉन शब्द न्यूयॉर्क शहर के एनवाई तथा लंदन के लॉन से मिलकर बनाया गया है। नायलॉन ऐसे छोटे कार्बनिक अणुओं के बहुलकीकरण प्रक्रिया द्वारा बनाया जाता है जो प्राकृतिक रूप से उपलब्ध नहीं है। ये एक पॉलीएमाइड रेशे का उदाहरण है जिसमें एमाइड समूह।
greater than C O N H two कोष्ठक समाप्त प्रत्येक इकाई पर होता है तथा बार बार दोहराया जाता है। पॉलीएमाइड रेशा बनाने के लिए दो एमीन कोष्ठक में माइनस एच टू कोष्ठक समाप्त समूह युक्त किसी कार्बनिक यौगिक की अभिक्रिया किसी ऐसे कार्बनिक यौगिक के साथ की जाती है जिसमें कार्बोक्सिलिक अम्ल कोष्ठक में माइनस सी ओ ओ एच कोष्ठक समाप्त के दो समूह हों। नायलॉन मानव द्वारा संश्लिष्ट किया गया पहला रेशा था जिसका निर्माण सर्वप्रथम सन 1935 ईस्वी में किया गया था तथा व्यापारिक स्तर पर पहली बार सन उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी में महिलाओं के लिए जुराबें इससे बनाई गईं। नायलॉन का उपयोग मछली पकड़ने में, जाल में, पैरासूट के कपड़ा में, टायर, दांत, ब्रश, पर्वतारोहण के लिए रस्सी आदि में होता है। रेयॉन। सेल्यूलोज से बने कृत्रिम रेशे को रेयॉन कहते हैं। रेयॉन बनाने के लिए सेल्यूलोज कागज की लुगदी या काष्ठ को लिया जाता है। इसे सांद्र तथा ठंडे सोडियम हाइड्रोक्साइड तथा कार्बन डाइऑक्साइड से उपचारित करते हैं। इसके बाद उसे सेल्यूलोज के विलयन को धातु बेलनों में बने छिद्रों में से होकर तनु सल्फ्यूरिक अम्ल में गिराया जाता है। यहाँ इसके लंबे लंबे तंतु बन जाते हैं। रेयॉन रासायनिक दृष्टि से सूत के समान है। रेयॉन का उपयोग कपड़ा बनाने में, कालीन बनाने में, चिकित्सा क्षेत्र में लिंट या जाली बनाने के लिए किया जाता है। पॉलिएस्टर। पॉलिएस्टर इसे इंग्लैंड में विकसित किया गया था। इसे संश्लिष्ट करने के लिए दो हाइड्रोक्सिल कोष्ठक में माइनस ओ एच समूह युक्त कार्बन यौगिक की अभिक्रिया दो कार्बोक्सिलिक कोष्ठक में माइनस सी ओ ओ एच कोष्ठक समाप्त समूह के यौगिक के साथ की जाती है। हाइड्रोक्सिल तथा कार्बोक्सिलिक समूह के मध्य अभिक्रिया के परिणाम स्वरूप एस्टर समूह बनता है। चूँकि इस रेशे में अनेक एस्टर समूह होते हैं, इसलिए इसे पॉलिएस्टर कहते हैं। पॉलिएस्टर का उपयोग कपड़े के रूप में, पाल, नौकाओं का पाल बनाने में, अग्निशमन के प्रयुक्त हौज पाइप बनाने में इसका प्रयोग किया जाता है। Carbon fibre. Carbon fibre carbon परमाणुओं की लंबी श्रृंखला से बने होते हैं। इनका संक्षारण कॉरोशन नहीं होता है। इनका निर्माण संश्लिष्ट रेशों को ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में गर्म करके किया जाता है, जिससे रेशे अपघटित होकर कार्बन फाइबर उत्पन्न करते हैं। इसका उपयोग अंतरिक्ष यान तथा खेलकूद की सामग्री बनाने में होता है। पृष्ठ 346। पेट्रोलियम उद्योग। पेट्रोलियम इंडस्ट्री। पेट्रोलियम प्रायः प्राकृतिक गैस के नीचे पाया जाता है। कच्चे पेट्रोलियम को प्रभाजी आसवन डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन के द्वारा शुद्ध किया जाता है। इसमें भिन्न भिन्न क्वथनांक पर संघनित प्रभाज पृथक पृथक इकट्ठे कर लिए जाते हैं, जिसे पेट्रोलियम का उत्पाद कहा जाता है। पेट्रोलियम का उत्पाद।
एक, पेट्रोलियम प्रभाजों के नाम, प्राकृतिक गैस, नेचुरल गैस, ताप परिसर तीस दशमलव सी से नीचे, कार्बन अणुओं की संख्या सी वन से सी फोर तक, उपयोग रसोई गैस के रूप में। दो, पेट्रोल या गैसोलीन, ताप परिसर 20 डिग्री सेल्सियस से 100 डिग्री सेल्सियस, कार्बन अणुओं की संख्या सी पाँच से सी दस तक, उपयोग ईंधन मोटर एवं स्पिरिट के रूप में। तीन, नेफ्था, ताप परिसर 100 डिग्री सेल्सियस से 180 डिग्री सेल्सियस, कार्बन अणुओं की संख्या सी सेवन से सी बारह तक, उपयोग संश्लिष्ट रेशे के उत्पादन के रूप में। चार, किरासन तेल, केरोसिन ऑयल, ताप परिसर 175 डिग्री सेल्सियस से 250 डिग्री सेल्सियस, कार्बन अणुओं की संख्या सी टेन से सी फिफ्टीन तक, उपयोग लैंप एवं स्टोव जलाने के लिए ईंधन के रूप में। पाँच, डीजल, ताप परिसर 250 डिग्री सेल्सियस से 350 डिग्री सेल्सियस, कार्बन अणुओं की संख्या सी सिक्सटीन से सी ट्वेंटी तक, उपयोग डीजल इंजन में ईंधन के रूप में। छह, स्नेहक तेल, लुब्रिकेंट ऑयल, ताप परिसर 350 डिग्री सेल्सियस से 450 डिग्री सेल्सियस, कार्बन अणुओं की संख्या सी ट्वेंटी से सी थर्टी तक, उपयोग स्नेहक के रूप में एवं दवा बनाने में। सात, पेट्रोलियम जेली, ताप परिसर 450 डिग्री सेल्सियस से 500 डिग्री सेल्सियस, कार्बन अणुओं की संख्या सी थर्टी से सी थर्टी फाइव तक, उपयोग स्नेहक एवं दवा बनाने में। आठ, पाराफीन मोम, ताप परिसर 500 डिग्री सेल्सियस से ऊपर, कार्बन अणुओं की संख्या सी थर्टी फाइव से सी फोर्टी तक, उपयोग मोमबत्ती एवं जलरोधी बनाने में। नौ, कोलतार, ताप परिसर अवशिष्ट, कार्बन अणुओं की संख्या अवशिष्ट, उपयोग सड़क बनाने में।
GK by Choudhary sir.
दस, ईंधन। ईंधन फ्यूल, वो पदार्थ जो हवा में जलकर बगैर अनावश्यक उत्पाद के ऊष्मा उत्पन्न करता है, ईंधन कहलाता है। एक अच्छे ईंधन के निम्नलिखित गुण होने चाहिए। एक, वो सस्ता एवं आसानी से उपलब्ध होना चाहिए। दो, उसका ऊष्मीय मान कैलोरीफिक वैल्यू उच्च होना चाहिए। तीन, जलने के बाद उससे अधिक मात्रा में अवशिष्ट पदार्थ नहीं बचना चाहिए। चार, जलने के दौरान के बाद उससे अधिक मात्रा में कोई हानिकारक पदार्थ नहीं उत्पन्न होना चाहिए। पाँच, उसका जमाव परिवहन आसान होना चाहिए। छह, उसका जलना नियंत्रित होना चाहिए। सात, उसका प्रज्वलन ताप इग्निशन टेम्परेचर निम्न होना चाहिए। ईंधन का ऊष्मीय मान कैलोरीफिक वैल्यू ऑफ फ्यूल्स। किसी ईंधन का ऊष्मीय मान ऊष्मा की वो मात्रा है जो उस ईंधन के एक ग्राम को वायु या ऑक्सीजन में पूर्णतः जलाने के पश्चात प्राप्त होती है।
किसी भी अच्छे ईंधन का ऊष्मीय मान अधिक होना चाहिए। सभी ईंधनों में हाइड्रोजन का ऊष्मीय मान सबसे अधिक होता है, परंतु सुरक्षित भंडारण की सुविधा नहीं होने के कारण उपयोग आमतौर पर नहीं किया जाता है। हाइड्रोजन का उपयोग रॉकेट ईंधन के रूप में तथा उच्च ताप उत्पन्न करने वाले ज्वालकों में किया जाता है। हाइड्रोजन को भविष्य का ईंधन भी कहा जाता है। अपस्फोटन, नॉकिंग व आक्टेन संख्या, ऑक्टेन नंबर। कुछ ईंधन ऐसे होते हैं जिनका वायु मिश्रण के इंजनों के सिलेंडर में ज्वलन समय के पहले हो जाता है, जिससे ऊष्मा पूर्णतया कार्य में परिवर्तित न होकर धात्विक ध्वनि उत्पन्न करने में नष्ट हो जाती है। पृष्ठ तीन सौ सैंतालीस। यही धात्विक ध्वनि अपस्फोटन कहलाती है। ऐसे ईंधन जिनका अपस्फोटन अधिक होता है उपयोग के लिए उचित नहीं माने जाते हैं। अपस्फोटन कम करने के लिए ऐसे ईंधनों में अपस्फोटरोधी यौगिक मिला दिए जाते हैं, जिससे इनका अपस्फोटन कम हो जाता है। सबसे अच्छा अपस्फोटीरोधी यौगिक टेट्रा एथिल लेड TEL है। अपस्फोटन को आक्टेन संख्या के द्वारा व्यक्त किया जाता है। किसी ईंधन जिसकी आक्टेन संख्या जितनी अधिक होती है का अपस्फोटन उतना ही कम होता है तथा वो उतना ही उत्तम ईंधन माना जाता है। ईंधन का वर्गीकरण। भौतिक अवस्था के आधार पर ईंधन को निम्न प्रकार में बांटा गया है। ईंधन एक ठोस ईंधन, लकड़ी, कोयला, चारकोल, कोक आदि। द्रव ईंधन, petrol, spirit, diesel, ether, kerosene, alcohol आदि। गैसीय ईंधन, प्राकृतिक gas, coal gas, producer gas, गोबर गैस आदि। कोयला, कोल। कार्बन की मात्रा के आधार पर कोयला चार प्रकार के होते हैं। एक, पीट कोयला। इसमें कार्बन की मात्रा 50% से 60% तक होती है। इसे जलाने पर अधिक राख एवं धुआं निकलता है। ये सबसे निम्न कोटि का कोयला है। दो, लिग्नाइट कोयला। कोयला इसमें कार्बन की मात्रा पैंसठ प्रतिशत से सत्तर प्रतिशत तक होती है। इसका रंग भूरा ब्राउन होता है। इसमें जलवाष्प की मात्रा अधिक होती है। तीन, बिटुमिनस कोयला। इसे मुलायम कोयला भी कहा जाता है। इसका उपयोग घरेलू कार्यों में होता है। इसमें कार्बन की मात्रा सत्तर प्रतिशत से पचासी प्रतिशत तक होती है। चार, एंथ्रासाइट कोयला। ये कोयले की सबसे उत्तम कोटि है। इसमें कार्बन की मात्रा पचासी प्रतिशत से भी अधिक रहती है। द्रव ईंधन, लिक्विड फ्यूल। पेट्रोल, डीजल, किरोसिन तेल, अल्कोहल, स्पिरिट सभी द्रव ईंधन के उदाहरण हैं। गैसीय ईंधन, गैसियस फ्यूल, प्राकृतिक गैस। ये पेट्रोलियम कुआं से निकलती है। इसमें पचानवे प्रतिशत हाइड्रोकार्बन होता है, जिसमें 80 प्रतिशत मीथेन रहता है। घरों में प्रयुक्त होने वाली द्रवित प्राकृतिक गैस को एलपीजी कहते हैं। ये ब्यूटेन एवं प्रोपेन का मिश्रण होता है, जिसे उच्च दाब पर द्रवित कर सिलेंडरों में भर लिया जाता है। एलपीजी अत्यधिक ज्वलनशील होती है, अतः इससे होने वाली दुर्घटना से बचने के लिए इसमें सल्फर के यौगिक मिथाइल मरकाप्टेन को मिला देते हैं ताकि इसके रिसाव को इसकी गंध से पहचान लिया जाए।
गोबर गैस, बायोगैस। गीले गोबर पशुओं के मल के सड़ने पर ज्वलनशील मीथेन गैस बनती है, जो वायु की उपस्थिति में सुगमता से जलती है। गोबर गैस संयंत्र में शेष रहे पदार्थ का उपयोग कार्बनिक खाद के रूप में किया जाता है। प्रोड्यूसर गैस। प्रोड्यूसर गैस, ये गैस लाल तप्त कोक पर वायु प्रवाहित करके बनाई जाती है। इसमें मुख्यतः कार्बन मोनोऑक्साइड ईंधन का काम करता है। इसमें 70 प्रतिशत नाइट्रोजन, 25 प्रतिशत कार्बन मोनोऑक्साइड एवं 4 प्रतिशत कार्बन डाइऑक्साइड रहता है। इसका ऊष्मीय मान कैलोरीफिक वैल्यू 1100 से 1750 किलो कैलोरी प्रति किलोग्राम होता है। कांच एवं इस्पात उद्योग में इसका उपयोग ईंधन के रूप में किया जाता है। जल गैस, वाटर गैस। इसमें हाइड्रोजन उनचास प्रतिशत, कार्बन मोनोऑक्साइड पैंतालीस प्रतिशत तथा कार्बन डाइऑक्साइड चार दशमलव पाँच प्रतिशत होता है। इसका ऊष्मीय मान 250 से 2800 किलो कैलोरी प्रति किलोग्राम होता है। इसका उपयोग हाइड्रोजन एवं अल्कोहल के निर्माण में अपचायक के रूप में होता है। पृष्ठ 348। कोल गैस। ये कोयले के भंजक आसवन डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन से बनाया जाता है। ये रंगहीन तीक्ष्ण गंध वाली गैस है। ये वायु के साथ विस्फोटक मिश्रण बनाती है। इसमें चौवन प्रतिशत हाइड्रोजन, पैंतीस प्रतिशत मीथेन, ग्यारह प्रतिशत कार्बन मोनोऑक्साइड, पाँच प्रतिशत हाइड्रोकार्बन, तीन प्रतिशत कार्बन डाइऑक्साइड होता है। ईंधन का ऊष्मीय मान उसकी कोटि का निर्धारण करता है। अल्कोहल को जब पेट्रोल में मिला दिया जाता है तो उसे पावर अल्कोहल कहते हैं, जो ऊर्जा का एक वैकल्पिक स्रोत है। ग्यारह धातुएं। ऐसे तत्व हाइड्रोजन के अतिरिक्त जो इलेक्ट्रॉन को त्याग कर धनायन प्रदान करते हैं, धातु कहलाते हैं। धातुएं सामान्यतः चमकदार, अधातुवर्धीय तथा तन्य होती है। धातुएं ऊष्मा एवं विद्युत की सुचालक गुड कंडक्टर्स होती हैं। चांदी विद्युत का सर्वश्रेष्ठ सुचालक है। धातुओं में विद्युत चालकता घटते क्रम में होती है। चांदी स्मॉलर देन तांबा, smaller than aluminium, smaller than tungsten. सीसा की ऊष्मीय एवं विद्युत चालकता सबसे कम होती है। धातुओं के ऑक्साइड की प्रकृति क्षारकीय होती है। अपवाद क्रोमियम ऑक्साइड Cr2O3 की प्रकृति अम्लीय होती है। AI, Zn एवं Pb के ऑक्साइड उभयधर्मी एम्फोटेरिक होते हैं। धातुएं प्रायः तनु अम्लों से हाइड्रोजन विस्थापित होती करती हैं। तांबा तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के साथ अभिक्रिया नहीं करती है। धातुओं की प्राप्ति। पृथ्वी की भूपर्पटी धातुओं का मुख्य स्रोत है। भूपर्पटी में मिलने वाले धातुओं में एल्यूमीनियम सात प्रतिशत, लोहा चार प्रतिशत एवं कैल्शियम तीन प्रतिशत का क्रमशः प्रथम, द्वितीय एवं तृतीय स्थान है। खनिज मिनरल्स। भूपर्पटी में प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाले तत्वों का या यौगिकों को खनिज कहते हैं। अयस्क ओरेस वो खनिज जिनसे धातुओं को सुगमतापूर्वक तथा लाभकारी रूप में निष्कर्षित किया जा सकता है, अयस्क कहलाते हैं। यहाँ पर अयस्क से धातु निष्कर्षण में प्रयुक्त चरण दर्शाए गए हैं, जो इस प्रकार हैं। अयस्क, अयस्क का सांद्रण। अयस्क का सांद्रण तीन भागों में बांटा गया है। एक, उच्च अभिक्रियाशील वस्तुएं, इसके भी दो भाग हैं, गलित धातु का विद्युत अपघटन तथा शुद्ध धातु। मध्यम अभिक्रियाशील धातुएं, ये भी दो प्रकार की होती हैं, कार्बोनेट अयस्क तथा सल्फाइड अयस्क। कार्बोनेट अयस्क से निस्तापन तथा सल्फाइड अयस्क से भर्जन, इन दोनों से तीन तरीके की धातु निकलती है, धातु का ऑक्साइड, धातु का अपघटन तथा धातु का शोधन। तीसरा भाग आता है निम्न अभिक्रियाशील धातुएं, जिनसे सल्फाइड अयस्क, भर्जन, धातु और परिष्करण होता है। ये थे अयस्क से धातु निष्कर्षण में प्रयुक्त चरण। इससे जुड़ी और अधिक जानकारी के लिए आप अपने मित्र से संपर्क कर सकते हैं। पृष्ठ तीन सौ उनचास। धातुकर्म। मेटालर्गी। अयस्कों से धातुओं के निष्कर्षण तथा परिष्करण में सम्मिलित विभिन्न प्रकर्मों को धातुकर्म कहते हैं। गैंग। अयस्क में मिले अशुद्ध पदार्थ को गैंग कहते हैं। फ्लक्स। अयस्क में मिले गैंग अशुद्ध पदार्थ को हटाने के लिए बाहर से मिलाए गए पदार्थ को फ्लक्स कहते हैं। धातुमल, स्लैग। गैंग एवं फ्लक्स के मिलने से बने पदार्थ धातुमल कहलाता है। निस्तापन, कैल्किनेशन। इस प्रक्रिया में धातु के अयस्क को उसके द्रवणांक एम पी से नीचे के ताप पर गर्म करते हैं ताकि अयस्क में मिले वाष्पशील अशुद्धियां दूर हो जाएं। भर्जन, रोस्टिंग। इस प्रक्रिया में धातु के अयस्क को गर्म हवा की उपस्थिति में उसके द्रवणांक से नीचे के ताप पर गर्म करते हैं ताकि इसमें मिले अशुद्धि ऑक्सीकृत, ऑक्सीडाइज हो जाएं। एस मेल्टिंग, स्मेल्टिंग। इस प्रक्रिया में धातु कोक एवं फ्लक्स की उपस्थिति में उसके द्रवणांक से ऊपर के ताप पर गर्म करते हैं, जिससे शुद्ध धातु प्राप्त होती है। सक्रियता श्रेणी। सक्रियता श्रेणी वो सूची है जिसमें धातुओं की क्रियाशीलता को अवरोही क्रम में व्यवस्थित किया जाता है। कार्बोनेट अयस्क को निस्तापन कैल्किनेशन द्वारा धातु ऑक्साइड में परिवर्तित किया जाता है और सल्फाइड अयस्क को भर्जन रोस्टिंग द्वारा धातु ऑक्साइड में परिवर्तित किया जाता है।
धातु ऑक्साइडों को कार्बन, एल्यूमीनियम अथवा विद्युत अपघटनी अपचयन द्वारा धातु में अपचयित किया जाता है। सोडियम, पोटेशियम तथा कैल्शियम धातुओं को उनके गलित क्लोराइडों के विद्युत अपघटन द्वारा निष्कर्षित किया जा सकता है, जबकि एल्यूमीनियम धातु को उसके गलित ऑक्साइड के विद्युत अपघटन द्वारा निष्कर्षित किया जाता है। गलित लवणों के विद्युत अपघटन के दौरान शुद्ध धातु कैथोड पर निक्षेपित होती है। संक्षारण। धातुओं का उनकी सतह पर वायु एवं आर्द्रता के प्रभाव द्वारा नष्ट होना संक्षारण कहलाता है। लोहे में जंग लगना, तांबा की सतह पर हरे रंग की परत चढ़ना एवं चांदी की वस्तुएं को काली हो जाना संक्षारण के उदाहरण हैं। लोहे में जंग लगना रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण है। जंग लगने से लोहे का भार बढ़ जाता है। लोहे में जंग लगने में बना पदार्थ फेरिसोफेरिक ऑक्साइड Fe2O3XH2O होता है, यानी जल के अणुओं की संख्या X बदलती रहती है। पेंट करके, तेल लगाकर, ग्रीस लगाकर, यश दलेपन, क्रोमियम लेपन, एनोडीकरण या मिश्र धातु बनाकर लोहे को जंग लगने से बचाया जा सकता है। नोट: यश दलेपन लोहे एवं इस्पात को जंग से सुरक्षित रखने के लिए उन पर जस्ते की पतली परत चढ़ाने की विधि को यश दलेपन कहते हैं। सक्रियता श्रेणी, धातुओं की सापेक्ष अभिक्रियाशीलता। के पोटेशियम सबसे अधिक अभिक्रियाशील, Na sodium, Ca calcium, Mg magnesium, aluminium Al, Zn जस्ता, ये सब सबसे अधिक अभिक्रियाशील करते हैं। लोहा, सीसा, F लोहा, Fe, सीसा Pb, hydrogen H, Cu तांबा, Hg पारा। घटती अभिक्रियाशीलता में चांदी Ag, Au सोना सबसे कम अभिक्रियाशील। धातु और निष्कर्षण की विधि। K Na Ca Mg Al निष्कर्षण की विधि विद्युत अपघटन। Zn Fe Pb Cu निष्कर्षण की विधि कार्बन के उपयोग से अपचयन अपचयन Ag और Au प्राकृतिक अवस्था में उपस्थित। पृष्ठ 350। तांबा वायु में उपस्थित आर्द्र कार्बन डाइऑक्साइड के साथ अभिक्रिया करता है, जिससे इसकी सतह से भूरे रंग की चमक धीरे धीरे खत्म हो जाती है तथा इस पर हरे रंग की परत चढ़ जाती है। ये हरा पदार्थ कॉपर कार्बोनेट होता है। खुली वायु में कुछ दिन छोड़ देने पर सिल्वर की वस्तुएं काली हो जाती हैं। सिल्वर का वायु में उपस्थित सल्फर के साथ अभिक्रिया कर सिल्वर। छह धातुएं स्टॉन्सियम एस आर अयस्क स्ट्रॉन्सियनाइट सूत्र S R C O three celestine सूत्र S R S O four. सात धातुएँ तांबा सी यू अयस्क क्यूप्राइट सूत्र C U T O copper glance सूत्र C U two S copper pyrite सूत्र C U F E S two. आठ धातुएँ सिल्वर एजी अयस्क रूबी सिल्वर सूत्र three A G two S S B two S two. Pyrargyrite सूत्र A G three S B S three. Horn silver A G C L. नौ सोना ए यू अयस्क कालवेराइट सूत्र A U T E two sylvanite सूत्र ब्रैकेट अंतर कोष्ठक ए जी कॉमा ए यू कोष्ठक समाप्त टी ई ब्रैकेट क्लोज। दस बेरियम बी ए अयस्क बेराइट सूत्र B A S O four. ग्यारह धातुएँ जिंक जेड एन अयस्क जिंक ब्लेंड सूत्र जेड एन एस कैलामाइन सूत्र Z N C O three zincite सूत्र जेड एन ओ। पृष्ठ तीन सौ चौवन। बारह धातुएँ पार एच जी अयस्क सिनेबार सूत्र एच जी एस। तेरह धातुएँ टिन एस एन अयस्क कैसीटेराइट सूत्र एस एन ओ टू। चौदह धातुएँ लेड पीबी अयस्क गैलेना सूत्र पीबीएस। पंद्रह एंटीमनी एसबी अयस्क स्टेबनाइट सूत्र S B two S three. सोलह धातुएँ कैडमियम सीडी अयस्क ग्रीनोकाइट सूत्र सीडीएस। सत्रह बिस्मथ बीआई अयस्क बिस्मिथुइट सूत्र B I two S three. अठारह लोहा एफ ई अयस्क हेमाटाइट मैग्नेटाइट सूत्र F E T O three F E two O two. Limonite F E two O three दशमलव तीन H two O. Siderite F E C O three iron pyrite F E S two. Chalcopyrite C U F E S two. उन्नीस कोबाल्ट सी ओ अयस्क मेल्टाइट सूत्र C O S A S two.
बीस धातुएं निकल एन आई अयस्क मिलेराइट सूत्र एन आई एस। इक्कीस क्रोमियम सी आर अयस्क क्रोमाइट सूत्र F E O C R two O three. बाईस मैग्नीज एम एन अयस्क पायरोल्यूसाइट सूत्र M N O two. सिलोमाइलिन मैंगनाइट सूत्र M N two O three दशमलव टू एच टू ओ। तेईस धातुएं यूरेनियम यू अयस्क कार्नेटाइट पिच ब्लेड सूत्र यू थ्री ओ एट। ये थे प्रमुख धातुएं एवं उनके अयस्क। कपड़ा की छपाई में तीन आग बुझाने में। पच्चीस अनार्द्र एल्यूमिनियम क्लोराइड A L C L three एक पेट्रोलियम के भजन में। छब्बीस मर्क्यूरिक क्लोराइड A H G C L two एक कैलोमेल बनाने में दो कीटनाशक के रूप में। सत्ताईस मर्क्यूरिक ऑक्साइड एच जी ओ एक मलहम बनाने में दो जहर के रूप में। अट्ठाईस मरकरी एच जी एक थर्मामीटर में दो सिंदूर बनाने में तीन अमलगम बनाने में। उनतीस जिंक सल्फाइड जेड एन एस एक श्वेत पिगमेंट के रूप में। तीस जिंक सल्फेट या उजला थोथा Z N S O four दशमलव सेवन एच टू ओ एक लिथेपोन के निर्माण में दो आंखों के लोशन के लिए बनाने में तीन कैलिको छपाई में चार चर्म उद्योग में। इकतीस जिंक क्लोराइड Z N C L two एक टेक्सटाइल उद्योग में दो कार्बनिक संश्लेषण में तीन ताम्र कांच आदि की सतहों को जोड़ने में। बत्तीस जिंक ऑक्साइड जेड एन ओ एक मलहम बनाने में दो पोरसेलिन में चमक ग्लेज लाने में तीन। तैंतीस जिंक जेड एन एक बैटरी बनाने में दो हाइड्रोजन बनाने में। चौंतीस कैल्शियम कार्बाइड सी ए सी टू एक कैल्शियम साइनाइड एवं एसिटिलीन निर्माण में। पैंतीस ब्लीचिंग पाउडर सी ए ओ सी एल टू एक कीटाणुनाशक के रूप में दो कागज तथा कपड़ों के विरंजन में तीन रासायनिक उद्योगों में उपचायक के रूप में चार क्लोरोफार्म के उत्पादन में। छत्तीस plaster of Paris C A S O four two H two O या सी ए एस ओ फोर दशमलव one upon two H two O एक मूर्ति बनाने में दो शल्य चिकित्सा में पट्टी बांधने में तीन छतों एवं दीवारों को चिकना बनाने हेतु। पृष्ठ तीन सौ छप्पन। सैंतीस कैल्शियम कार्बोनेट सी ए सी ओ थ्री एक चूना बनाने में दो टूथपेस्ट दंतमंजन बनाने में तीन सीमेंट उद्योग में। अड़तीस कैल्शियम सल्फेट या gypsum C A S O four dot H two H two O एक स्वाद के रूप में, दो प्लास्टर ऑफ पेरिस बनाने में, तीन अमोनियम सल्फेट बनाने में, चार सीमेंट उद्योग में। उनतालीस कैल्शियम सी ए एक अवकारक के रूप में, दो पेट्रोलियम से सल्फर हटाने में। चालीस मैग्नीशियम क्लोराइड M G C L two दशमलव सिक्स एच टू ओ एक रुई की सजावट में। दो सॉरेल सीमेंट के रूप में व्यवहृत। इकतालीस मैग्नीशियम कार्बोनेट M G C O three एक दंतमंजन बनाने में, दो दवा बनाने में, तीन जिप्सम लवण बनाने में। बयालीस मैग्नीशियम एम जी एक धातु मिश्रण बनाने में, दो फ्लैश बल्ब बनाने में, तीन थर्माइट वेल्डिंग बनाने में। मैग्नीशियम ऑक्साइड एम जी ओ एक औषधि निर्माण में, दो रबड़ पूरक रबड़ फाइलर के रूप में, तीन वायलरों के प्रयोग में। चवालीस मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड M G O H three एक चीनी उद्योग में मोलासेस में चीनी तैयार कराने में। पैंतालीस कॉपर सल्फेट या नीला थोथा C U S O four dot five H two O एक कीटाणुनाशक के रूप में, दो विद्युत सेलों में, तीन कॉपर के शुद्धिकरण में, चार रंग बनाने में। छियालीस cupric chloride C U C L two dot two H two O एक ऑक्सीकरण के रूप में, दो जल शुद्धिकरण में, तीन धागों की रंगाई में। सैंतालीस क्यूप्रिक ऑक्साइड सी यू ओ एक ब्लू तथा ग्रीन ग्लास निर्माण में, दो पेट्रोलियम के शुद्धिकरण में। अड़तालीस क्यूप्रस ऑक्साइड सी यू टू ओ एक लाल ग्लास के निर्माण में, दो पेस्टिसाइड के रूप में। उनचास कॉपर सी यू एक बिजली के तार बनाने में, दो बर्तन बनाने में, तीन ब्रास तथा ब्रॉन्ज बनाने में। पचास सोडियम नाइट्राइट N A N O three एक एन टू बनाने में, दो प्रतिकारक के रूप में। इक्यावन सोडियम नाइट्रेट N A N O two एक खाद के रूप में, दो K N O three comma H N O three के निर्माण में। बावन सोडियम सल्फेट या ग्लाबर लवण N A two S O four dot ten H two O four एक औषधि बनाने में, दो सस्ता कांच बनाने में। तिरपन सोडियम बाइकार्बोनेट या खाने का सोडा N A H C O three एक अग्निशामक यंत्र, दो बेकारी उद्योग में, बेकरी उद्योग में, तीन प्रतिकारक के रूप में। चौवन सोडियम कार्बोनेट या धोवन सोडा N A two C O three एक ग्लास निर्माण, दो कागज उद्योग, तीन जल की स्थायी कठोरता हटाने में, एक धुलाई के लिए घरों में धोवन सोडा के रूप में। पचपन हाइड्रोजन पेरोक्साइड एच टू ओ टू एक ऑक्सीकारक के रूप में, दो कीटाणुनाशक के रूप में, तीन रेशम ऊन चमड़ा वगैरह के विरंजन में, चार लेड के रंगों में। छप्पन भारी जल डी टू ओ एक न्यूक्लियर प्रतिक्रियाओं में दो ड्यूटरेटेड यौगिक के निर्माण में। सत्तावन हाइड्रोजन H2 एक अमोनिया के उत्पादन में दो कार्बनिक यौगिक के निर्माण में। अट्ठावन द्रव हाइड्रोजन एक रॉकेट ईंधन के रूप में। उनसठ सोडियम Na एक सोडियम पेरोक्साइड बनाने में। साठ पोटेशियम परमैंगनेट KMnO4 इसे लाल दवा के नाम से जाना जाता है। ये जल को कीटाणु रहित करता है। पृष्ठ तीन सौ सत्तावन। मिश्र धातु एलॉयज। किसी धातु का किसी अन्य धातु या धातु के साथ मिश्रण मिश्र धातु कहलाता है। मिश्र धातुओं के गुण उनके घटकों के गुणों से भिन्न होते हैं, जिनसे मिलकर मिश्र धातुएं बनी हैं। सामान्य मिश्र धातुएं, उनके घटक तथा उपयोग। मिश्र धातु पीतल, ब्रास। अवयव घटक Cu plus Zn कोष्ठक में सत्तर प्रतिशत प्लस तीस प्रतिशत उपयोग बर्तन बनाने में। कांसा Cu plus Sn नब्बे प्रतिशत प्लस दस प्रतिशत उपयोग सिक्का, घंटी एवं बर्तन बनाने में। जर्मन सिल्वर अवयव घटक Cu plus Zn plus Ni यानी साठ प्रतिशत प्लस बीस प्रतिशत प्लस बीस प्रतिशत उपयोग बर्तन बनाने में। रोल्ड गोल्ड अवयव घटक Cu plus Al नब्बे प्रतिशत प्लस दस प्रतिशत उपयोग सस्ते आभूषण बनाने में। गन मेटल अवयव घटक Cu plus Zn plus Sn नब्बे प्रतिशत प्लस दो प्रतिशत प्लस आठ प्रतिशत उपयोग तोप, गियर, बेयरिंग बनाने में। डेल्टा मेटल अवयव घटक Cu plus Zn plus Fe यानी साठ प्रतिशत प्लस अड़तीस प्रतिशत प्लस दो प्रतिशत उपयोग जहाज के पंखा बनाने में। मुंज मेटल अवयव घटक Cu plus Zn यानी साठ प्रतिशत प्लस चालीस प्रतिशत उपयोग सिक्का बनाने में। डच मेटल अवयव घटक Cu plus Zn अस्सी प्रतिशत प्लस बीस प्रतिशत उपयोग सस्ते आभूषण बनाने में। मोनल मेटल अवयव घाटू घटक Cu plus Ni सत्तर प्रतिशत प्लस तीस प्रतिशत उपयोग क्षार रखने वाले बर्तन बनाने में। टांका सोल्डर अवयव घटक Sn plus Pb कोष्ठक में सड़सठ प्रतिशत प्लस तैंतीस प्रतिशत उपयोग जोड़ों में टांका लगाने में। रोज मेटल अवयव घटक Bi plus Pb plus Sn यानी पचास प्रतिशत प्लस अट्ठाईस प्रतिशत प्लस बाईस प्रतिशत उपयोग स्वचालित ऑटोमेटिक फ्यूज बनाने में।
मैग्नेलियम अवयव घटक Al plus M G पिचानवे प्रतिशत प्लस पाँच प्रतिशत। उपयोग हवाई जहाज के ढांचा बनाने में। ड्यूरेलुमिन अवयव घटक Al plus C U plus M G plus M N यानी पिचानवे प्रतिशत प्लस चार प्रतिशत प्लस पॉइंट फाइव प्रतिशत प्लस पॉइंट फाइव प्रतिशत। उपयोग बर्तन बनाने में, रसोई के सामान बनाने में। टाइप मेटल अवयव घटक पीबी बयासी प्रतिशत प्लस एस बी पंद्रह प्रतिशत प्लस एस एन थ्री प्रतिशत। उपयोग डैश। नोट, टांका सोल्डर गलनांक लेड एवं टिन जिससे ये बना होता है से कम होता है। इस्पात लोहा एवं 0.1 प्रतिशत से 1.5 प्रतिशत कार्बन की मिश्र धातु इस्पात कहलाती है। इस्पात के अन्य मिश्र धातु निम्न हैं। एक स्टेनलेस इस्पात, इसमें 18 प्रतिशत तक क्रोमियम और निकेल होते हैं। ये संक्षारण या जंग प्रतिरोधी होता है। इसका उपयोग बर्तन और शल्य उपकरण बनाने में किया जाता है। दो टंगस्टन इस्पात, 15 से 20 प्रतिशत टंगस्टन, 5 प्रतिशत क्रोमियम और कुछ वेनेडियम युक्त इस्पात टंगस्टन इस्पात कहलाता है। इसमें उच्च तापों पर भी कठोरता बनी रहती है। इसका उपयोग वेधन यंत्रों तथा उच्च वेग खराद मशीनों के कर्तन यंत्रों को बनाने के लिए किया जाता है। तीन सिलिकॉन इस्पात, 35 प्रतिशत सिलिकॉन परंतु अत्यंत कम कार्बन युक्त सिलिकॉन इस्पात को ट्रांसफार्मर और विद्युत चुंबक बनाने के लिए उपयोग किया जाता है। 15 प्रतिशत सिलिकॉन युक्त सिलिकॉन इस्पात अत्यधिक कठोर और अम्लरोधी होती है। इसका उपयोगी अम्लवाही पाइपों और पंपों को बनाने के लिए किया जाता है। चार कोबाल्ट इस्पात, इस प्रकार के इस्पात में 35 प्रतिशत तक कोबाल्ट होता है, जिसके कारण इसमें विशिष्ट चुंबकत्व का गुण आ जाता है। इसका उपयोग स्थायी चुंबक बनाने में किया जाता है। प्रश्न तीन सौ अट्ठावन। पाँच मैंगनीज इस्पात, सात प्रतिशत से बीस प्रतिशत मैंगनीज युक्त इस्पात अत्यंत कठोर, दृढ़ तथा टूट-फूट रोधी होता है। इसका उपयोग हेलमेट, शैल संदलन यंत्रावली, रॉक क्रशिंग मशीनरी तथा चोर अभेद तिजोरी बनाने में किया जाता है। छह निकेल इस्पात, इसमें क्रोमियम या निकेल या दोनों के कुछ प्रतिशत अंश विद्यमान होते हैं। यदि निकेल 36 प्रतिशत होता है तो उससे वैज्ञानिक उपकरण एवं यंत्र बनाए जाते हैं तथा अगर इसमें 46 प्रतिशत निकेल उपस्थित।
GK by Choudhary sir.
Hydrogen के तीन समस्थानिक ज्ञात हैं, प्रोटियम 1H1 या H, ड्यूटेरियम 1H2 या D और ट्राइटियम 1H3 या T। Deuterium के ऑक्साइड D2O को भारी जल कहते हैं। भारी जल की खोज 1932 ईस्वी में यूरे और वाशबर्न ने की थी। साधारण जल के लगभग 6000 भागों में 9 भाग भारी जल का होता है। भारी जल 3.8 डिग्री सेल्सियस पर जमता है।
भारी जल के उपयोग। एक, न्यूट्रॉन मंदक के रूप में। दो, ड्यूटीरियम तथा ड्यूटीरियम के यौगिक बनाने में। तीन, ट्रेसर के रूप में। चार, आयनिक व अनआयनिक हाइड्रोजन में विभेद करने में। मृदु एवं कठोर जल, सॉफ्ट एंड हार्ड वाटर। जो जल साबुन के साथ आसानी से झाग देता है उसे मृदु जल कहते हैं और जो जल साबुन के साथ कठिनाई से झाग देता है उसे कठोर जल यानी हार्ड वाटर कहते हैं। जल की कठोरता दो प्रकार की होती है। एक, अस्थायी कठोरता टेम्परेरी हार्डनेस। दो, स्थायी कठोरता परमानेंट हार्डनेस। अस्थायी कठोरता, जल की कठोरता यदि जल को उबालने से दूर हो जाती है तो इस प्रकार की कठोरता अस्थायी कठोरता कहलाती है। जल की अस्थायी कठोरता उसमें कैल्शियम और मैग्नीशियम की बाइकार्बोनेट धुले रहने के कारण होती है। अस्थायी कठोरता जल में बुझा चूना अथवा दूधिया चूना डालने से दूर हो जाती है। स्थायी कठोरता, जल की कठोरता यदि जल को उबालने से दूर नहीं होती है तो इस प्रकार की कठोरता स्थायी कठोरता कहलाती है। जल की स्थायी कठोरता इसमें कैल्शियम और मैग्नीशियम के सल्फेट, क्लोराइड, नाइट्रेट आदि लवणों के घुले रहने के कारण होती है। जल में सोडियम कार्बोनेट डालकर उबालने से स्थायी एवं अस्थायी दोनों प्रकार की कठोरता दूर हो जाती है। जल की स्थायी कठोरता दूर करने की मुख्य विधि परम्यूटेट विधि है। परम्यूटेट सोडियम जिओलाइट को कहते हैं। ऑक्सीजन के तीन समस्थानिक होते हैं, एट ओ सिक्सटीन निन्यानवे दशमलव छिहत्तर प्रतिशत, कॉमा एट ओ सेवनटीन जीरो दशमलव जीरो सात तीन सात प्रतिशत तथा एट ओ एटीन जीरो दशमलव दो शून्य चार प्रतिशत। पृष्ठ तीन सौ उनसठ। ओजोन ओ थ्री ये ऑक्सीजन का एक अपरूप है। समुद्र तट से 30 से 32 किलोमीटर की ऊंचाई पर इसकी सांद्रता अधिक होती है। ये सूर्य से आने वाली पराबैंगनी किरणों अल्ट्रावायलेट रेज के दुष्प्रभाव से बचाती है। सल्फर, पृथ्वी पटल में सल्फर की प्रतिशतता लगभग 0.05 प्रतिशत है। सल्फर से प्राप्त अत्यधिक महत्वपूर्ण औद्योगिक रसायन सल्फ्यूरिक अम्ल है। सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल अट्ठानवे प्रतिशत शुद्ध होता है तथा इसकी नॉर्मलता 18 एम होती है। सल्फ्यूरिक अम्ल के उपयोग। एक, सल्फ्यूरिक अम्ल का मुख्य भाग उर्वरकों जैसे अमोनियम सल्फेट, सुपरफास्फेट आदि के संश्लेषण में प्रयुक्त होता है। दो, पेट्रोलियम शोधन में। तीन, संचालक बैटरी में बृहत स्तर पर। चार, डिटर्जेंट उद्योग में। पांच, रंजक द्रव्यों, पेंट तथा रंगों के संश्लेषण में प्रयुक्त होने वाले मध्यवर्ती यौगिक बनाने में।
नाइट्रोजन। आयतन की दृष्टि से वायुमंडल का 78% भाग आणविक नाइट्रोजन है। वायुमंडल सहित पृथ्वी पर नाइट्रोजन का बाहुल्य भार अनुसार 0.01% है। नाइट्रोजन का उपयोग वहां भी करते हैं जहां किसी निष्क्रिय गैस की आवश्यकता होती है, जैसे लोहा व इस्पात उद्योग में तनुकारक के रूप में। द्रव नाइट्रोजन का उपयोग जैव पदार्थों के लिए प्रशीतक के रूप में भोज्य पदार्थों को जमाने एवं निम्न ताप पर शल्य चिकित्सा के लिए होता है। नाइट्रोजन के यौगिकों में अमोनिया एक प्रमुख यौगिक है। इसका निर्माण हैबर विधि द्वारा किया जाता है। अमोनिया के उपयोग: एक, बर्फ बनाने में। दो, नाइट्रिक अम्ल के निर्माण में। तीन, यूरिया, अमोनियम सल्फेट आदि उर्वरक बनाने में। चार, सोडियम कार्बोनेट एवं सोडियम बाइकार्बोनेट के निर्माण करने में। पाँच, अमोनियम लवण बनाने में। छह, विस्फोटक बनाने में। सात, कृत्रिम रेशम बनाने में। नोट: दलहनी पौधे की जड़ों में राइजोबियम नामक जीवाणु पाए जाते हैं जो नाइट्रोजन स्थिरीकरण फिक्सेशन ऑफ नाइट्रोजन में भाग लेते हैं। प्रकाश रासायनिक धूम या कोहरा, फोटोकेमिकल स्मॉग। उन वाहनों को ये वाहनों तथा कारखानों से निकलने वाले नाइट्रोजन के ऑक्साइडों तथा हाइड्रोकार्बनों पर सूर्य के प्रकाश की क्रिया के कारण उत्पन्न होता है। ये सामान्यतः घनी आबादी वाले उन शहरों में होता है जहां पेट्रोल और डीजल वाले वाहन बहुत अधिक मात्रा में चलते हैं और नाइट्रिक ऑक्साइड NO निकालते हैं। इससे आंखों में जलन होती है और आंसू आ जाते हैं। ये कोहरा श्वसन तंत्र को भी हानि पहुंचता है। इस कोहरे की भूरी धुंध NO2 के भूरे रंग के कारण होती है। NO से रासायनिक अभिक्रिया द्वारा NO2 बन जाती है। फास्फोरस। फास्फोरस प्राणी तथा वनस्पति पदार्थों का आवश्यक अवयव है। ये हड्डियों तथा जीव कोशिकाओं DNA में उपस्थित रहता है। फास्फोरस अपरूपता प्रदर्शित करता है। श्वेत फास्फोरस, लाल फास्फोरस एवं काला फास्फोरस इसके अपरूप हैं। लाल फास्फोरस श्वेत फास्फोरस की अपेक्षा कम क्रियाशील तथा अम्ल विलेय है। हेलोजन। वर्ग सात ए के तत्वों को हेलोजन कहा जाता है। फ्लोरीन का उपयोग। एक, इसका उपयोग UF6 तथा SF6 बनाने में होता है, जिनको क्रमशः परमाणु ऊर्जा उत्पादन तथा परावैद्युतिकी डाई इलेक्ट्रिक में इस्तेमाल किया जाता है। पृष्ठ 360। दो, HF के उपयोग द्वारा क्लोरोफ्लोरोकार्बन यौगिक तथा पॉलीटेट्राफ्लुओरोएथिलीन यानी टेफ्लॉन संश्लेषित किए जाते हैं। क्लोरोफ्लोरोकार्बन यौगिकों को फ्रीऑन कहते हैं। इसका उपयोग प्रशीतक रेफ्रिजरेंट के रूप में तथा एरोसोल में किया जाता है। नन स्टिक बर्तन का ऊपरी परत टेफ्लॉन का बना होता है। क्लोरीन का उपयोग अनेक कार्बनिक यौगिकों जैसे पॉलीवाइनिल क्लोराइड, क्लोरीनीकृत हाइड्रोकार्बन, औषधियाँ, शाकनाशी तथा कीटनाशी के संश्लेषण में किया जाता है। ब्रोमीन का उपयोग एथिलीन ब्रोमाइड के संश्लेषण में होता है, जिसको सीसाकृत पेट्रोल, लिडेड पेट्रोल में मिलाया जाता है। इसके अतिरिक्त सिल्वर ब्रोमाइड AgBr बनाने में ब्रोमीन इस्तेमाल करते हैं, जिसकी आवश्यकता फोटोग्राफी में होती है। निष्क्रिय गैस, नोबल गैसेस। आवर्त सारणी में शून्य वर्ग में छह तत्व हैं, helium He, neon Ne, argon Ar, krypton Kr, xenon Xe और रेडॉन Rn। ये सभी तत्व रासायनिक रूप से निष्क्रिय हैं, अतः इन तत्वों को अक्रिय गैसें, इनर्ट गैसेस या उत्कृष्ट गैसें, नोबल गैसेस कहते हैं। रेडॉन Rn। Radon को छोड़कर अन्य सभी अक्रिय गैसें वायुमंडल में पाई जाती हैं। आर्गन Ar, argon का उपयोग मुख्यतः उच्च तापीय धातुक्रमिक प्रक्रियाओं, धातुओं अथवा मिश्र धातुओं की आर्क वेल्डिंग में निष्क्रिय वातावरण उत्पन्न करने तथा बिजली के बल्ब भरने में किया जाता है। हीलियम He, helium हल्की तथा अज्वलनशील गैस है। इसका उपयोग एक गुब्बारों को भरने में, दो मौसम संबंधी अध्ययनों के लिए, तीन ठंडी वायु वाली नाभिकीय भट्टी में, चार द्रव हीलियम का उपयोग निम्न ताप पर प्रयोगों में निम्न तापीय अभिकर्मक के रूप करते हैं। नियॉन का उपयोग नियॉन विसर्जन लैंप व ट्यूबों, वायुयान तथा प्रतिदीप्ति बल्बों में भरी जाती है, जिनको विज्ञापन के लिए इस्तेमाल करते हैं। बारह अधातुएं। आधुनिक आवर्त सारणी के अनुसार 22 अधात्वीय तत्व नॉन मेटालिक हैं, जिनमें 11 गैसें, एक द्रव है तथा शेष 10 ठोस हैं। द्रव अवस्था स्थित अधातु ब्रोमीन। अधातुएं सामान्यतः ऊष्मा एवं विद्युत की कुचालक होती हैं। अपवाद ग्रेफाइट। हाइड्रोजन। हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक ज्ञात हैं, प्रोटियम 1H1 या H, ड्यूटेरियम 1H2 या D और ट्राइटियम 1H3 या T। Deuterium के ऑक्साइड D2O को तेरह मानव निर्मित पदार्थ। एक सीमेंट। चूना पत्थर या खड़िया को मृत्तिका, लाल मिट्टी या शैल के साथ खूब गर्म करने से प्राप्त होने वाले पदार्थ को सीमेंट कहते हैं। इसमें कैल्शियम के एल्यूमिनेटो तथा सिलिकेटों का मिश्रण होता है। सीमेंट उत्पादन संयंत्रों को चूना पत्थर, चिकनी मिट्टी और जिप्सम की आवश्यकता होती है। सीमेंट प्रमुख रूप से कैल्शियम सिलिकेटों और एल्यूमिनियम सिलिकेटों का मिश्रण है, जिसमें जल के साथ मिश्रित करने पर जमने का गुण होता है। जल के साथ मिश्रित करने पर सीमेंट का जमना उसमें उपस्थित कैल्शियम सिलिकेटों और एल्यूमिनियम सिलिकेटों का जल योजन के कारण होता है। सीमेंट में दो से पाँच प्रतिशत तक जिप्सम CaSO4 dot two H two O मिलाने का उद्देश्य सीमेंट के प्रारंभिक जमाव को धीमा करना है। सीमेंट के धीमे जमाव से उसका अत्यधिक दृढ़ीकरण होता है। सीमेंट का संगठन CaO 60 से 70 प्रतिशत, SiO2 20 से 25 प्रतिशत, Al2O3 5 से 10 प्रतिशत, Fe2O3 2 से 3 प्रतिशत, MgO 2 प्रतिशत, Na2O एक से एक दशमलव पाँच प्रतिशत, K2O एक दशमलव पाँच प्रतिशत, SO2 एक प्रतिशत। नोट: सन 1824 ईस्वी में एक ब्रिटिश इंजीनियर जोसेफ एस्पीडिन ने चूना पत्थर तथा चिकनी मिट्टी से जोड़ने वाला ऐसा नया पदार्थ बनाया जो अधिक शक्तिशाली और जलरोधी था। उसने उसे पोर्टलैंड सीमेंट कहा क्योंकि ये रंग में पोर्टलैंड के चूना पत्थर जैसा था। दो, कांच, ग्लास। साधारण कांच silica SiO2, sodium silicate Na2SiO3 और कैल्शियम सिलिकेट का ठोस विलयन मिश्रण होता है। कांच अक्रिस्टलीय ठोस के रूप में एक अतिशीतित द्रव है, इसीलिए कांच की क्रिस्टलीय संरचना नहीं होती और न ही उसका कोई निश्चित गलनांक होता है। पृष्ठ 361। कांच के प्रकार, संगठन एवं उपयोग। कांच, फ्लिंट कांच। संगठन पोटेशियम कार्बोनेट, लेड ऑक्साइड व सिलिका। उपयोग कैमरा, दूरबीन के लेंस व विद्युत बल्ब। पायरेक्स कांच। संगठन सोडियम सिलिकेट, बोरियम सिलिकेट। उपयोग प्रयोगशाला के उपकरण। सोडा कांच। संगठन सोडियम कार्बोनेट, कैल्शियम कार्बोनेट व सिलिका। उपयोग ट्यूबलाइट, बोतलें, प्रयोगशाला के उपकरण व दैनिक प्रयोग के बर्तन। क्रुक्स कांच। संगठन सीरियम ऑक्साइड सिलिका। उपयोग धूप चश्मों के लेंस। पोटाश कांच। संगठन पोटेशियम कार्बोनेट, कैल्शियम कार्बोनेट व सिलिका। उपयोग अधिक ताप तक गर्म किए जाने वाले कांच के बर्तन व प्रायोगिक उपकरण। प्रकाशीय कांच। संगठन पोटेशियम कार्बोनेट, रेड लेड तथा सिलिका। उपयोग चश्मा, सूक्ष्मदर्शी, टेलीस्कोप एवं प्रिज्म बनाने में। कांच का कोई निश्चित रासायनिक सूत्र नहीं होता है क्योंकि कांच मिश्रण है, यौगिक नहीं। साधारण कांच का औसत संगठन Na2SiO2 dot CaSiO3 dot four SiO2 होता है। रेशेदार कांच का प्रयोग बुलेट प्रूफ जैकेट बनाने में किया जाता है। कांच का अनिलीकरण। कांच का वस्तुओं को बनाने के बाद विशेष प्रकार की भट्टियों में धीरे-धीरे ठंडा करते हैं। इस क्रिया को कांच का अनिलीकरण कहते हैं। कांच का रंग। कांच में रंग देने के लिए अल्प मात्रा में धातुओं के यौगिक रंगीन मिलाए जाते हैं। धात्विक यौगिक का चुनाव वांछित रंग पर निर्भर करता है।
मिश्रित पदार्थ और कांच का रंग। कोबाल्ट ऑक्साइड, कांच का रंग गहरा नीला। सोडियम क्रोमेट या फेरस ऑक्साइड हरा। सिलेनियम ऑक्साइड नारंगी लाल। फेरिक ऑक्साइड भूरा। गोल्ड क्लोराइड रूबी लाल। कैडमियम सल्फेट पीला। क्यूप्रिक लवण पीकॉक नीला। क्रोमिक ऑक्साइड हरा। मैग्नीज डाइऑक्साइड लाल। क्यूप्रस ऑक्साइड चटक लाल। नोट: फोटोक्रोमेटिक कांच सिल्वर ब्रोमाइड की उपस्थिति के कारण धूप में स्वतः काला हो जाता है। तीन, साबुन, सोप। सभी साधारण साबुन उच्च वसीय अम्लों जैसे सिटीरिक, पॉल्मिटिक अथवा ओलिक अम्ल के सोडियम अथवा पोटेशियम लवणों के मिश्रण से बनते हैं। साबुन बनाने की क्रिया को साबुनीकरण कहते हैं। वो साबुन जो उच्च वसीय अम्लों के सोडियम लवण कास्टिक सोडा होते हैं, कड़े साबुन कहलाते हैं। इनका उपयोग कपड़ा धोने में किया जाता है। वो साबुन जो उच्च वसीय अम्लों के पोटेशियम लवण कास्टिक पोटाश होते हैं, वो मुलायम साबुन कहलाते हैं। इनका उपयोग स्नान करने में किया जाता है। चार, डिटर्जेंट। इसमें लंबी श्रृंखला का हाइड्रोकार्बन होता है एवं श्रृंखला के अंत में एक ध्रुवीय समूह, परंतु ये साबुन से इस मामले में उत्तम है कि C A plus two, M G plus two तथा एफ ई प्लस थ्री आयन के साथ अघुलनशील लवण नहीं प्रदान करता है। इसके उदाहरण हैं sodium alkyl sulphonate, sodium alkyl benzene sulphonate आदि। डिटर्जेंट एवं एंजाइम मिला हुआ पदार्थ बहुत ही साफ धुलाई करता है। इस प्रकार की धुलाई को माइक्रोसिस्टम धुलाई कहते हैं। पृष्ठ तीन सौ बासठ। पाँच, प्रमुख विस्फोटक। एक, डायनामाइट। इसका आविष्कार सन अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में अल्फ्रेड नोबेल ने किया। ये नाइट्रोग्लिसरीन को किसी अक्रिय पदार्थ जैसे लकड़ी के बुरादे में अवशोषित करके बनाया जाता है। जिलेटिन डायनामाइट में नाइट्रोसेलुलोज की मात्रा उपस्थित रहती है। इसके विस्फोट के समय उत्पन्न गैसों का आयतन बहुत अधिक होता है। आधुनिक डायनामाइट में नाइट्रोग्लिसरीन की जगह सोडियम नाइट्रेट का प्रयोग किया जाता है। दो, ट्राईनाइट्रोटाल्विन टीएनटी। ये टाल्विन C six H five C H three के साथ सांद्र एच टू एस ओ फोर एवं सांद्र एच एन ओ थ्री की क्रिया से बनाया जाता है। इसकी विस्फोटक गति 6900 मीटर प्रति सेकंड है। तीन, ट्राईनाइट्रोफिनॉल टीएनपी। इसे पिकरिक अम्ल भी कहते हैं। ये फिनॉल एवं सांद्र एच एन ओ थ्री अम्ल की क्रिया से बनाया जाता है। चार, ट्राईनाइट्रोग्लिसरीन टीएनजी। ये एक रंगहीन तैलीय द्रव है। इसे नोबेल का तेल भी कहा जाता है। ये डायनामाइट बनाने के काम आता है। ये सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल व सांद्र नाइट्रिक अम्ल को ग्लिसरीन के साथ अभिक्रिया करके बनाया जाता है। पाँच, आरडीएक्स। आरडीएक्स का पूरा नाम रिसर्च एंड डेवलप्ड एक्सप्लोजिव है। इसका रासायनिक नाम साइक्लोट्राइमिथाइलीन ट्राई नाइट्रोमाइन है। इसे प्लास्टिक विस्फोटक भी कहा जाता है। इसे विस्फोटक को यूएसए में साइक्लोनाइट, जर्मनी में हेक्सोजन तथा इटली में टी फोर के नाम से जाना जाता है। आरडीएक्स में तापमान एवं आग की स्थिति को बढ़ाने के लिए एल्यूमिनियम चूर्ण को मिलाया जाता है। आरडीएक्स की विस्फोटक ऊष्मा 1510 किलो कैलोरी प्रति किलोग्राम होती है। इसकी खोज 1899 ईस्वी में जर्मनी के हेंस हेनिंग ने शुद्ध सफेद दानेदार पाउडर के रूप में किया था। इसका उपयोग द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान इसे स्थिर यौगिक के रूप में परिवर्तित किए जाने के बाद प्रारंभ हुआ। छह गन पाउडर। इसकी खोज रोजर बैंकन ने किया था। इसका प्रथम अभिलेखित प्रयोग 1346 ईस्वी में अंग्रेजों द्वारा यूनान के युद्ध में किया गया था। छह उर्वरक फर्टिलाइजर्स। मृदा में बाहर से मिलाए जाने वाले वो रासायनिक पदार्थ जो मृदा को उपजाऊ बनाने में सहायक होते हैं, उर्वरक फर्टिलाइजर्स कहलाते हैं। उर्वरक कई प्रकार के होते हैं। ए नाइट्रोजन के उर्वरक। इन उर्वरकों में मुख्यतः नाइट्रोजन तत्व पाया जाता है, जैसे एक urea H two N C O N H two. Urea में छियालीस प्रतिशत नाइट्रोजन की मात्रा पाई जाती है। दो ammonia sulphate. Ammonium sulphate N H four two S O four. इसमें नाइट्रोजन अमोनिया के रूप में उपस्थित रहती है। अमोनिया की मात्रा लगभग 25 प्रतिशत होती है। ये आलू के लिए अच्छा उर्वरक है। नोट, अमोनिया सल्फेट का प्रयोग चूना रहित भूमि में नहीं किया जाता है। प्रश्न तीन सौ तिरसठ। तीन, कैल्शियम नाइट्रेट। ये नाइट्रोजन का सबसे अच्छा उर्वरक है। बाजार में नॉर्वेजियन साल्ट पीटर के नाम से जाना जाता है। चार, कैल्शियम साइनामाइड C A C N two. इसका प्रयोग बुआई कराने से पहले किया जाता है। कार्बन के साथ इसके मिश्रण को बाजार में नाइट्रोलियम के नाम से बेचा जाता है। बी पोटेशियम के उर्वरक। Potassium fertilisers, potassium chloride, potassium nitrate, potassium sulphate आदि पोटेशियम के कुछ प्रमुख उर्वरक हैं। सी फास्फोरस के उर्वरक, phosphorus fertilisers, super phosphate of lime, फास्फेटी धातुमल फास्फोरस के प्रमुख उर्वरक हैं। सुपर फास्फेट को हड्डियों को पीसकर बनाया जाता है। इसमें 16 से 20 प्रतिशत पी टू ओ फाइव रहता है। चौदह उत्प्रेरण। उत्प्रेरण कैटालाइसिस। ऐसे रासायनिक पदार्थ जो अपनी उपस्थिति मात्र से किसी रासायनिक अभिक्रिया के वेग को परिवर्तित करने की क्षमता रखते हैं तथा स्वयं अभिक्रिया के अंत में रासायनिक रूप में अभिप्रेय प्रभावित होते हैं, उत्प्रेरक कहलाते हैं तथा ये क्रिया उत्प्रेरण कहलाती है। उत्प्रेरक की खोज का श्रेय बर्जिलियस को दिया जाता है। प्रमुख उत्प्रेरक। एक, अमोनिया गैस बनाने की हेबर विधि में उत्प्रेरक लोहे का चूर्ण। दो, वनस्पति तेलों से कृत्रिम घी बनाना, उत्प्रेरक निकल। तीन, सल्फ्यूरिक अम्ल बनाने की संपर्क विधि में उत्प्रेरक प्लेटिनम चूर्ण। चार, सल्फ्यूरिक अम्ल बनाने की सीसा कक्ष विधि में नाइट्रोजन के ऑक्साइड। पाँच, अल्कोहल से ईथर बनाने की विधि में गर्म एलुमिना। छह, क्लोरीन गैस बनाने की डीकन विधि में क्यूप्रिक क्लोराइड। कुछ प्रमुख तथ्य। पुरातत्व अवशेषों अथवा फॉसिल्स की आयु निर्धारित करने के लिए रेडियो सक्रिय कार्बन सी चौदह का उपयोग सबसे अधिक किया जाता है। यदि किसी द्रव में घुलनशील पदार्थ मिलाया जाए तो द्रव का पृष्ठ तनाव बढ़ जाता है। यदि क्लोरोफॉर्म को सूर्य के प्रकाश में वायुमंडल में खुला छोड़ दिया जाए तो वो विषैली गैस फास्जीन में बदल जाती है। वायुमंडलीय मुक्त नाइट्रोजन को नाइट्रेट में परिवर्तन करने की क्रिया नाइट्रोजन स्थिरीकरण कहलाती है। मिट्टी में क्षारकत्व को घटाने के लिए जिप्सम का प्रयोग किया जाता है। टेलकम पाउडर के निर्माण में थियोफॉस्फेट खनिज का उपयोग किया जाता है। पानी की स्थायी कठोरता दूर करने के लिए पोटेशियम क्लोराइड सर्वाधिक उपयुक्त है। बर्फ जमने में जिलेटिन बर्फ को पिघलने से रोकने के लिए मिलाया जाता है। शुष्क बर्फ अर्थात ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को गर्म करने पर वो सीधे गैस में परिवर्तित हो जाती है। पिक्रिक एसिड एक कार्बनिक यौगिक है जिसका उपयोग प्रयोगशालाओं में अभिकर्मक के रूप में किया जाता है। सैकेरीन के निर्माण टाइटुलिन से होता है। ये श्वेत क्रिस्टलीय एरोमेटिक यौगिक है जो शर्करा की अपेक्षा 550 गुना अधिक मीठा है, किंतु इसका कोई कैलोरी मान नहीं है। क्रीम एक प्रकार का दूध होता है जिसमें वसा की मात्रा बढ़ जाती है तथा पानी की मात्रा कम हो जाती है। पृष्ठ तीन सौ चौसठ। एक किलोग्राम शहद से लगभग 3500 कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है। नाइट्रस ऑक्साइड को हंसाने वाली गैस कहते हैं। खोज प्रिस्टले। हड्डियों में 8 प्रतिशत फास्फोरस होता है। फास्फीन गैसों का उपयोग समुद्री यात्रा में होम सिग्नल देने में किया जाता है। क्लोरीन गैस फूलों का रंग उड़ा देती है। सुरक्षित दिया सलाइयों में लाल फास्फोरस प्रयोग किया जाता है। यूरिया में छियालीस प्रतिशत नाइट्रोजन की मात्रा है। बर्तनों में कलाई करने में अमोनियम क्लोराइड का प्रयोग किया जाता है। शुद्ध अल्कोहल में बेंजीन या ईथर मिलाकर पावर अल्कोहल के रूप में हवाई जहाज के ईंधन में प्रयुक्त होता है। कृत्रिम सुगंधित पदार्थ बनाने में एथिल एसीटेट का प्रयोग किया जाता है। यूरिया पहला कार्बनिक पदार्थ है जिसे प्रयोगशाला में बनाया गया। सिरके में एसिटिक अम्ल C H three C O O H पाया जाता है। एसिटिलीन का प्रयोग प्रकाश उत्पन्न करने में किया जाता है। रक्त के प्रवाह को रोकने के लिए फेरिक क्लोराइड का प्रयोग किया जाता है। सौर सेलों में सीजियम प्रयुक्त होता है। पीले फास्फोरस को जल में रखा जाता है। समुद्री घास में आयोडीन पाया जाता है। खाना बनाते समय सर्वाधिक मात्रा में विटामिन नष्ट होते हैं। रजत दर्पण बनाने में ग्लूकोज का प्रयोग किया जाता है। दूध पायस कोलाइडी तंत्र है। यदि दूध से क्रीम को अलग कर दिया जाए तो दूध का घनत्व बढ़ जाता है।
अस्पतालों में कृत्रिम सांस के लिए प्रयुक्त सिलेंडरों में ऑक्सीजन एवं हीलियम का मिश्रण होता है। ठंडे देशों में हिमांक कम करने के लिए कारों के रेडिएटरों में एथिलीन ग्लाइकॉल मिलाया जाता है। पुराने तैल चित्रों, ऑयल पेंटिंग्स के रंगों को फिर से उभारने के लिए हाइड्रोजन पेरोक्साइड काम में आता है। सोडियम को मिट्टी तेल में रखा जाता है। सबसे अधिक घनत्व वाला या सबसे भारी तत्व है ओसमियस, ओस्मियम ओएस। सबसे कम घनत्व, सबसे हल्का एवं सबसे प्रबल अपचायक तत्व है लिथियम एलआई। सबसे प्रबल उपचायक है ऑक्सीडाइजिंग है फ्लोरीन एफ। सफेद स्वर्ण प्लेटिनम भी कहते हैं। सर्वाधिक विद्युत चालकता वाला तत्व चांदी एजी है। रेडॉन गैसीय तत्वों में सबसे भारी है। पोलोनियम पीओ के सर्वाधिक समस्थानिक होते हैं सत्ताईस। सल्फ्यूरिक अम्ल H two S O four को ऑयल ऑफ विट्रॉयल भी कहा जाता है। नोबेल धातु है Ag, AU, PT, IR, Hg, PD, RH, RU, OS. Methanol C H three O H को जब बहुत कम मात्रा में भी लिया जाए तो गंभीर विषाक्तन के साथ साथ ये अंधेपन के कारण बन जाता है। कांच हाइड्रोक्लोरिक अम्ल एच एफ में घुलनशील सिलिकेट बनाता है। इसी कारण एच एफ का भंडारण कांच के बर्तनों में नहीं किया जा सकता। सोना का घनत्व पारा के घनत्व से ज्यादा होता है, इसीलिए सोना पारा में डूब जाता है। बिस्फेनॉल खाद्य संवेष्टन सामग्री फूड पैकेजिंग मटेरियल के विकास के लिए प्रयोग में लाया जाने वाला रसायन है। जीनॉन को स्ट्रेंजर गैस भी कहते हैं। इसी के साथ रसायन विज्ञान से जुड़ी ये जानकारियां समाप्त होती हैं। पृष्ठ तीन सौ पैंसठ।
GK by Choudhary sir.